Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके बच्चों। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे the morphology of the leaf. Last class में हम लोगों ने स्टेम की morphology ख़त्म कर ली है। आज हम पढ़ेंगे leaf की morphology और उसके मॉडिफिकेशंस। ओके, लास्ट एक बार मैं रूट से शुरू करती हूँ। morphology क्या है? morphology वो कहानी है जिसमें हम किसी किसी भी प्लांट के एक्सटर्नल फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने मॉडिफिकेशन morphology का जब चैप्टर शुरू किया है तो हमने सबसे पहले रूट पढ़ा है, जिसमें मैंने आपको बताया कि we have basically two types of root. One is the tap root and second is the adventitious root. Adventitious root जो है वो प्राइ रेडिकल से निकलने के बजाय किसी भी और पार्ट से निकल सकती है, लाइक स्टेम से, leaf से, आ, कहीं और किसी भी और जगह से, इंटरनोड से, नोड से। तो ऐसे रूट्स को हम एडवेंटिशियस रूट कहते हैं। जो ट्रू रूट्स होती हैं वो हमेशा रेडिकल से बनती हैं, जैसे कि tap root is a type of true root जो कि डाइकॉट का एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। एडवेंटिशियस रूट डाइकॉट और मोनोकॉट दोनों रूट में पाई जा सकती है। एडवेंटिशियस रूट का एक टाइप होता है फाइब्रस रूट, जो कि मोनोकॉट का कैरेक्टर है। एग्जाम्पल is wheat. ठीक है, रूट हम लोगों ने खत्म किया और हमने उसके वेरियस मॉडिफिकेशंस भी पढ़े। ठीक है, फिर हमने स्टेम खत्म किया और हमने उसके भी मॉडिफिकेशंस पढ़े। बार बार मैं बता रही हूँ आपको कि morphology में आपको क्या पढ़ने में समय व्यर्थ नहीं करना है। आप बहुत सारे रिफ्रेशर्स उठाएंगे, आप बहुत सारी चीज़ें पढ़ने के लिए किताबें उठाएंगे, पर आपको एक चीज़ याद रखना है कि आपका क्वेश्चन जनरल <coughs> कैरेक्टरिस्टिक्स से बहुत ज़्यादा नहीं आता। आपके जो क्वेश्चन इस चैप्टर में से बनने हैं वो मॉडिफिकेशन में से बनने हैं। ठीक है, तो आपको अगर मॉडिफिकेशन अच्छे से आता है तो आप ये मान लीजिएगा कि आपका morphology वाले चैप्टर में स्टेम, रूट और leaf ये और फ्लावर ये आपके टॉपिक कवर हो गए हैं। ठीक है, so let's start with the morphology of leaf. Leaf अब जनरल कैरेक्टरिस्टिक शुरू कर देते हैं। अगर मैं बात करूं कि इस leaf में हमें क्या क्या पढ़ना है तो आप देख लीजिए पहले। ठीक है, चलिए leaf हम लोग शुरू कर रहे हैं। leaf में हम क्या क्या पढ़ेगा बच्चों? leaf में हम लोग पढ़ेंगे कुछ चीजें इसकी। देखिए, सबसे पहले हम leaf में पढ़ेंगे उसका स्ट्रक्चर, ठीक है, कि वो दिखती कैसे है। ठीक है, सबसे पहले we are going to talk about the structure of leaf. ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे उसके वेनेशन की। ठीक है, विनेशन या वेनेशन एक ही चीज होती है। विनेशन में हम बात करेंगे कि उसमें जो आपको लाइंस दिखती हैं leaf में वो क्या होती हैं। ठीक है, वेन्स के बारे में बात करेंगे। Then हम बात करेंगे फैलोटेक्सी के बारे में।
ये क्या होती है? Phyllotaxy is nothing, it is the arrangement of leaf into the stem. और last and most and most and most important point is the leaf modification, इसलिए मैं इसको अलग कलर से भी लिख रही हूँ। Leaf मॉडिफिकेशन आप आखिरी में करेंगे, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। सो ये हमें फॉलोइंग टॉपिक्स करने हैं leaf के अंदर। बहुत ही प्यारा है leaf का जो टॉपिक है वो बहुत ही प्यारा, बहुत ही आसान है, आपको किसी भी प्रकार की कोई डिफिकल्टी इसमें नहीं होगी, ठीक है। अब अपन शुरू करते हैं leaf के बारे में बच्चों। नाउ सबसे पहले हम बात करते हैं, देखो जैसे देखो एक चीज हमेशा समझो बायो में, <clears throat> जब हम लोग किसी भी चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं, तुमने देखना, तुम मेरा भी स्ट्रेटेजी देखो कि जब मैं पहली बार वो लेक्चर लूंगी तो हो सकता है कि उस लेक्चर को लेने में थोड़ा मुझे समय लगे, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जो बच्चा मुझसे पढ़ रहा है वो स्लोली स्लोली आगे बढ़े, ठीक है। जब यही लेक्चर मैं सेकंड टाइम लूंगी तो मैं पेस बढ़ाऊंगी, और जब वन शॉट लूंगी तो पेस के कहने ही क्या, ठीक है। तो बायोलॉजी में थोड़ा इत्मीनान रखिए, एक बार जब आपको वो टॉपिक आने लगता है तो आप एक पूरे पेज में, एक सिंगल पेज में पूरे उस चैप्टर के नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात यह है कि हमेशा अपना प्रिपरेशन नीट के लिए या एग्जाम्स के लिए ऐसा करिए कि लास्ट दिन पर आपके दिमाग में गीगी पहले ना मचे कि भाई मैं ये पढ़ लूँ कि मैं ये पढ़ लूँ, मैं ये पढ़ लूँ। आपके पास परफेक्टली उस चैप्टर के एक पन्ने के नोट्स होने चाहिए, और उस एक पन्ने में मैं बताऊं कि आपके पास, मैं आपको समरी बनाना भी बताऊंगी कि आप किसी भी चैप्टर का रोड मैप कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो पहले मैं पढ़ा लूँ, मेरे त्री-, तीन चैप्टर और बाकी इलेवेंथ के वो पढ़ा लूँ, फिर मैं आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चों को रोड मैप बनाना सिखाऊंगी कि एक चैप्टर को एक पन्ने में कैसे करा जाता है। समझ में आई बात? जब मुझे नीट देना था तब तो नीट नहीं हुआ करता था, तब सीबीएसई पीएमटी हुआ करता था। तो जब मुझे देना हुआ करता था तो मेरे पास इतनी मोटी-मोटी कॉपीज रखी होती थी जो मेरे टीचर्स पढ़ाते थे, जो नोट्स लिखवाते थे। पर लास्ट दिन पर हम उतने मोटे कॉपी का रिवाइज नहीं कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया कि उस कॉपी को पढ़कर पहले उसको दस बार पढ़ा मैंने, दस बार पढ़ने के बाद कॉपियां बंद की और उस चैप्टर का एक पन्ने का नोट्स बनाया। और मैं बताऊं कि सीबीएसई पर पीएमटी में फर्स्ट अटेम्प्ट में मैं सेलेक्ट हुई। कारण ये है कि मुझे आखिरी दिन कोई जद्दोजहद नहीं करनी पड़ी, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एक एक पन्ने के नोट्स बने रखे थे। तो अभी जो मैं पढ़ा रही हूँ वो डिटेल मैनर में पढ़ा रही हूँ, ठीक है। जब मैं पूरा पढ़ा दूंगी तो मैं ये भी सिखाऊंगी कि इसके रोड मैप कैसे बनाए जाते हैं। आपको अभी लेक्चर लंबा लगता होगा, मैं मानती हूँ, पर आपके पास अभी कोई ऑप्शन है नहीं, ठीक है। तो आप पहले इसको, आप चाहें तो आपको अगर लगता है कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो हर बच्चा एक जैसा नहीं होता, आपका दिमाग जैसा चल रहा है वैसे बाजू वाले का और जितने लोग देख रहे हैं उनका एक जैसा चले, ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि आपका, आपको लगता है कि स्पीड बहुत फास्ट है तो आप उसको स्लो कर लीजिए, स्पीड स्लो है तो आप फास्ट कर सकते हैं।
आपके पास ऑनलाइन में कम से कम ये तो फैसिलिटी है, ठीक है। तो आप पहले ये पढ़ो, then मैं आपको रोड मैप बनाना सिखाऊंगी। बहुत जल्दीबाजी मत करिए, इलेवेंथ वालों के पास अभी दो साल है, बहुत जल्दीबाजी मत करिए, आराम से काम करिए। आराम से करोगे तो सक्सेस पाओगे। और जो लोग बहुत शॉर्टकट ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं तो जीवन में उनका शॉर्टकट ही हो जाना है, ठीक है। So let's start with this topic. आज हम इन इन टॉपिक के बारे में बात करेंगे, ठीक है। सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Leaf स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है बच्चों। देखिए leaf structure, okay, leaf structure के बारे में बात करेंगे। Leaf स्ट्रक्चर में आपको क्या-क्या पढ़ना है बच्चों? Leaf स्ट्रक्चर में हम सबसे पहले पढ़ेंगे लेमिना के बारे में, ठीक है। लेमिना के बारे में बात करेंगे, ठीक है। लेमिना के बारे में बात करने के बाद हम बात करेंगे पेटियोल के बारे में, ठीक है, और हम बात करेंगे Leaf बेस के बारे में, ठीक है। अब इन बारे में आपको बात करना है, ठीक है। आपको Leaf स्ट्रक्चर में इन सब चीजों के बारे में बात करना है। पर बेटा मेरे लाल, मेरे बच्चों, मेरे हरे पीले नीले गुलाबी, सबसे पहले आप Leaf का जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स तो भूल गए। क्या होती है Leaf, बताइए। Leaf के जनरल कैरेक्टर्स के बारे में बात करूं तो एक Leaf का अगर मैं डायग्राम बनाऊं तो मुझे क्या मिलता है, Leaf कैसे कैसे ओरिजिनेट होती है। देखिए सबसे पहले अपन ड्रॉ करना शुरू करते हैं। तो मान लीजिए ग्रीन कलर से बनाती हूँ, है ना, स्टेम को अपन ग्रीन कलर से बनाते हैं। सो सपोज that कि मेरे पास ये एक स्टेम है, ठीक है, ये मेरे पास एक स्टेम पड़ा हुआ है, पड़ा क्या हुआ है, ठीक है, ये स्टेम पड़ा हुआ है और इसमें मैं एक Leaf लगा रही हूँ। ध्यान से सारा बच्चा देखेगा मैं क्या बोल रही हूँ। इस पर मैंने एक Leaf लगाई, ठीक है, ये मैंने एक Leaf बना दी, डन। समझ में आ गई बात। अगर आपसे मैं पूछूं कि Leaf कहाँ से डेवलप होती है, तो शायद मैंने ये कहानी आपको समझाई भी है कि Leaf हमेशा कहाँ से डेवलप होती है, नोड से, ठीक है। Leaf हमेशा कहाँ से डेवलप होती है बच्चों, नोड से। तो नोड से आपको एक Leaf दिखती हुई लगी हुई दिखाई दे रही है, ठीक है, this is your stem. Now आप ध्यान से देखो Leaf कैसा स्ट्रक्चर है, ठीक है, ध्यान से देखेंगे सब लोग, Leaf कैसा स्ट्रक्चर है। Leaf एक फ्लैट स्ट्रक्चर है, Leaf एक फ्लैट स्ट्रक्चर है। कभी आपने सोचा कि राउंड, गोला, स्फेरिकल क्यों नहीं है? कभी आपने सोचा, दिमाग लगाया कि Leaf फ्लैट ही क्यों होती है? Leaf हमेशा फ्लैट इसलिए होती है ताकि ज्यादा से ज्यादा सूर्य का प्रकाश, जो सनलाइट है, वो जो है Leaf के सरफेस के ऊपर पड़ सके, ठीक है, ओके। अब लेमिना को हम लोग Leaf ब्लेड भी कहते हैं, ठीक है, लेमिना को हम Leaf ब्लेड भी कहते हैं, तो टेंशन ना लीजिएगा, ठीक है। तो Leaf के ऊपर जो ये जो आपको मेन सरफेस दिख रहा है, this is called as leaf blade, ठीक है। अब मैं बात करूं अगर कि इसका जो स्ट्रक्चर है वो फ्लैट क्यों होता है, ताकि ज्यादा से ज्यादा सनलाइट पड़ सके और उस पर फोटोसिंथेसिस हो सके। नोड स्ट्रक्चर होते हैं स्टेम पर जहां से लीव्स जुड़ी हुई होती हैं, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं, ध्यान से समझेंगे सब लोग बात मेरी क्या बोल रही हूं मैं, leaf के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स में बात करूं तो ये क्या परफॉर्म करता है, फोटोसिंथेसिस, ठीक है। ये किससे डेवलप होता है, नोड से डेवलप होता है। कैसा स्ट्रक्चर है, फ्लैट स्ट्रक्चर है, अलग अलग कलर के हो सकते हैं leaf, ठीक है। उसके बाद इसके कोने पर जिसे आप कहते हैं leaf एक्सिल, वहां पर क्या होती है, leaf एक्सिल पे क्या होती है, एक्सिलरी बर्ड, ठीक है। क्या होती है, एक्सिलरी बर्ड, ठीक है। अब अगर मैं पूछूं कि leaf का डेवलपमेंट कैसे होता है, तो मेरे ख्याल से आधे से अधिक बच्चों को ये पता होगा कि leaf का डेवलपमेंट कैसे होता है, ये मैंने आपको पढ़ाया भी है, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग। अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ मेरे बच्चों leaf का डेवलपमेंट कैसे होता है, तो आप क्या बताओगे? हैं, ब्रांचेस और फ्लावर बनाने का काम एक्सिलरी बर्ड करती हैं, तो leaf बनाने का काम कौन करेगा? मैडम, leaf बनाने का काम हमारी प्यारी करती है एपिकल बर्ड। एपिकल बर्ड जो कि एपेक्स में पाई जाती है, इसके ऊपर अनडिफरेंशिएटेड लीव्स होती हैं और यहाँ पर पाया जाता है meristematic tissue. What is this बच्चों? This is the undifferentiated, this is the undifferentiated leaves, ठीक है। अनडिफरेंशिएटेड leaf का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर जो लीव्स प्रेजेंट है वो अभी अनडिफरेंशिएटेड है, अभी वो मैच्योर leaf नहीं बनी है, ठीक है। और इनके में, इनके बीच में होता है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है जो कि हमेशा जीवन भर पौधों को नई नई पत्तियां बना बना कर देता जाएगा, ठीक है। अब क्या हुआ मेरे को बात बताओ कि थोड़े समय के बाद जब leaf बनी तो क्या हुआ कि ये जो अनडिफरेंशिएटेड लीव्स है ना, ये नीचे खिसक जाएंगी, ठीक है, या ये क्या होंगी, स्टेम थोड़ा बड़ा होगा, ध्यान समझो, स्टेम क्या होगा, थोड़ा बड़ा हो गया, ये स्टेम इतना बड़ा हो गया, ठीक है, स्टेम क्या हो गया, इतना बड़ा हो गया। तो यहाँ पर ये जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है बच्चों, ये क्या करे, ये ऊपर पहुंच गए, यहाँ पे पहुंच गए और यहाँ पर कुछ अनडिफरेंशिएटेड लीव्स बनाने लगे, पर वो नीचे क्या छोड़ के गए, नीचे वो छोड़ के गए बहुत सारी लीव्स। समझ में आई बात? नीचे वो क्या छोड़ के गए, बहुत सारी लीव्स, ओके। तो नीचे वो इस तरीके से बहुत सारी लीव्स स्टेम के ऊपर छोड़कर गए। अब हो सकता है, अब ध्यान से समझिए, लीव्स ऐसी भी जुड़ी हो सकती हैं या लीव्स हो सकता है कि एक्सिलरी बर्ड जो आपकी ब्रांच बनाती है उस ब्रांच से लीव्स भी जुड़ी हुई हो सकती हैं। पर अल्टीमेटली आपको हमेशा ये चीज याद रखना है कि ये जो एपिकल मेरिस्टम होता है, ये this is the apical meristem, apical meristem का ही जो है रिजल्टेंट है आपकी leaf. अगर एपिकल मेरिस्टम होता नहीं, ठीक है, ध्यान से देखो यहाँ पर भी एपिकल मेरिस्टम पाया जा रहा है, ठीक है, तो जैसे जैसे ब्रांच बड़ी होती जा रही है वो लीव्स को पीछे छोड़ते जा रहे हैं। समझ में आ रही बात आपको क्या कह रही हूं मैं, कि जो एपिकल मेरिस्टम होता है उस मेरिस्टम के चारों तरफ बहुत सारी अनडिफरेंशिएटेड लीव्स पाई जाती हैं। अनडिफरेंशिएटेड लीव्स का मतलब ये होता है मेरे लाल कि अभी ये लीव्स नहीं बनी है, पर जैसे जैसे स्टेम बड़ा होगा, ब्रांच बड़ी होगी, एपेक्स में होता है, एपेक्स मतलब चोटी के ऊपर होता है, सबसे ऊपर होता है, तो जैसे जैसे ब्रांच बड़ी होगी, जैसे जैसे स्टेम बड़ा होगा, वैसे वैसे ये एपिकल मेरिस्टम ऊपर खिसकता जाएगा, पर नीचे ये जो अनडिफरेंशिएटेड लीव्स इसके पास थी ये नीचे मैच्योर कर करके छोड़ता जाएगा। सो leaf मैच्योर किससे होती है? एपिकल मेरिस्टम से, जबकि फ्लावर और ब्रांच किससे मैच्योर होते हैं? बाय your axillary meristem या एपिकल मेरिस्टम या एपिकल बर्ड, एपिकल बर्ड भी इसको कहते हैं, और एक्सिलरी बर्ड से फ्लावर और ब्रांच डेवलप होते हैं। डन, इतनी बात सबको क्लियर हो गई। अब आ जाइए थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। सो, अगर हम कि इस चैप्टर में leaf कैसी दिखती है और उसके मॉडिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। सो जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स अगर मैं बात करूं तो leaf is a lateral flattered, ठीक है। What do you mean by flattered? Flattered का मतलब ये है कि हमेशा जो leaf का सरफेस रहेगा वो एयर में फ्लटर करता रहेगा। एयर में क्या करता रहेगा? फ्लटर करता रहेगा, टूटे उटेगा नहीं। क्यों नहीं टूटेगा? क्या कारण है कि इतनी हवा चलने के बावजूद जो हरी पत्तियां होती हैं वो जमीन में नहीं गिरती हैं, है ना। आंधी आ जाती, तूफान आ जाता, पेड़ गिर जाता पर पत्ती नहीं गिरती, जबकि उतनी इतनी सूखी होती है फिर भी नहीं गिरती, मोटे मोटे स्टेम गिर जाते। कारण क्या है वो मैं बताऊंगी। तो ये एक फ्लटर स्ट्रक्चर है जो हमेशा एयर में फ्लटर करता रहता है ताकि उस पर मैक्सिमम सनलाइट पहुंच सके, ठीक है। Okay, it develop at no nodes, ये भी मैंने आपको बताया कि जो leaf होती है वो नोड्स पर डेवलप होती हैं। It is a lateral. अच्छा, हमेशा याद रखो। अच्छा, एक और चीज जो मुझे बतानी थी, जब एपिकल मेरिस्टम, जब एपिकल मेरिस्टम, समझना बात को, जब एपिकल मेरिस्टम ऊपर खसकता जाता है, इसमें थोड़ा छोटा बनाऊंगी मैं, है ना, जब एपिकल ओ ओ ओ जब एपिकल मेरिस्टम क्या होता है, ऊपर खिसक खिसकता जाता है, तो वो क्या करता है, लीव्स को ऐसे छोड़ के जाता है। पर हमेशा याद रखो कि जो लीव्स जितना पास होगी एपिकल मेरिस्टम में वो उतनी न्यू होगी, ठीक है। तो हमेशा न्यू leaf जो होती है वो ऊपर की ओर होती है और जो ओल्डर leaf होती हैं वो हमेशा नीचे की ओर होती हैं। क्या समझे मेरे प्यारे बच्चों? मैडम हमने ये समझा कि जब हम leaf को डेवलप करते हैं तो एपिकल मेरिस्टम ऊपर खिसकता जाता है, leaf को पीछे छोड़ता जाता है। एपिकल मेरिस्टेमेटिक सेल के चारों तरफ अनडिफरेंशिएटेड लीव्स होती हैं जो डिफरेंशिएट हो जाती हैं, जो डेवलप हो जाती है, जो मैच्योर हो जाती हैं। और जैसे जैसे आपका एपिकल मेरिस्टम ऊपर खिसकता जाएगा वैसे वैसे लीव्स पीछे आती जाएंगी। तो बेटा जो सबसे पहले पीछे आएगा वो सबसे पुराना होगा ना, है। तो जो ओल्डर leaf हमेशा पीछे की ओर होती है और जो न्यूअर leaf होती है, जो नई leaf होती है, वो हमेशा आगे की ओर होती है। ऐसे अरेंजमेंट को हम क्या कहते हैं, ये कैसी हो गई, न्यू leaf हो गई ना, These are the new leaves, ठीक है। तो ऐसे अरेंजमेंट को मेरे लाल क्या कहेंगे हम लोग? ऐसे अरेंजमेंट को हम कहते हैं एक्रोपिटल मैनर। ये आपके एनसीईआरटी में यही शब्द दिया हुआ है। देखो भैया ऐसा है कि मेरी क्लास लगाने आया करिए तो आप एनसीईआरटी के बिना मत आया करिए, ठीक है। तो ऐसे अरेंजमेंट को हम एक्रोपिटल मैनर कहते हैं और हमेशा ज्यादातर पेड़ में या पेड़ों में ऐसा ही अरेंजमेंट होता है जिसमें ओल्डर leaf पिच्छू की ओर और न्यूअर leaf अग्गू की ओर होती है। This manner is called as acropetal manner. दूसरी बात अगर आप देखें तो leaf जो होती हैं वो लेटरल होती है। लेटरल मतलब किनारे किनारे होती हैं, स्टेम के किनारे किनारे लगती हैं। तो देखो मैं हर चीज डायग्राम से आपको समझा रही हूँ, थ्योरी में लिखा है तो उससे कोई लेना देना नहीं है, आपको समझ में आना चाहिए। लेटरल का मतलब किनारे किनारे, तो स्टेम या ब्रांच के किनारे किनारे लगी हुई होती हैं। तो originate from the shoot of apical meristem. Shoot का मतलब क्या समझे थे आप? What do you mean by shoot? Shoot पढ़ाया था मैंने आपको। शूट का मतलब है stem which bear the leaves is called as shoot. Stem plus leaves, stem plus leaves is called as shoot. तो अगर किसी स्टेम में leaf लगी हुई है तो वो शूट कहलाता है। तो शूट के एपिकल मेरिस्टम से leaf का डेवलपमेंट होता है। It originate from the shoot apical meristem and arranged in the acropetal manner of the order of stem. ठीक है, डन, इतनी बात क्लियर हो गई आपको। नाउ अब हम, मैंने आपको क्या पढ़ाया है मेरे बच्चों, अब मैं आपसे बात कर रही हूँ पार्ट ऑफ लीव्स के बारे में। तो पार्ट ऑफ लीव्स में मैंने आपको क्या क्या बताया, आ जाइए पीछे साइड। देखिए पार्ट ऑफ leaf में मैंने आपको बताया leaf पेटियोल, leaf बेस और leaf लेमिना या leaf ब्लेड। आइए इसके बारे में पढ़ते क्या है ये। चलो भैया मेरे, अब अपन एक एक करके स्ट्रक्चर देखते जाते हैं कि ये leaf ब्लेड क्या है, पेटियोल क्या है, leaf बेस क्या है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, देखो क्या है, ये हो गया, ये समझ गए कैसे अरेंज होता है। आइए, हालांकि ये डायग्राम मैंने लेके आई हूं पर ठीक है मैं एक बार बना के दिखा देती हूँ। So this is our stem, this is our stem. What is the lamina है, what is the lamina? देखो मैं किस कलर की पत्ती बनाऊं यार। ये है आपका पेटियोल और ये है आपका लेमिना। सब लोग मेरी बात ध्यान से देखिएगा क्या कैसी कहानी चल रही है, ठीक है। बहुत ही अजीब सी leaf बनी, क्यों? ये सही बनी। सो, ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ध्यान से देखिए, ये जो एरिया आपको पूरा जो आपको leaf का सरफेस दिखाई देता है ना, ये है आपका लेमिना, ठीक है। मतलब आपको जो leaf दिख रही है ना, ये है लेमिना। इसी को आप leaf ब्लेड भी कह सकते हैं। ब्लेड जो आपको हवा में उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है वो है leaf ब्लेड बच्चों। डन, ठीक है। अब leaf ब्लेड में कौन कौन से हिस्से होते हैं? This is called as apex, ठीक है। ये जो आपको दिखाई दे रहा है this is called as margin, समझो बात को, जो पूरी leaf आपको दिखाई दे रही है वो है leaf ब्लेड। अब leaf ब्लेड का सबसे टिप का हिस्सा this is called as apex, और जो किनारा दिखता है this is called as margin. अब किनारा आपको कैसा दिखाई दे सकता है? या तो किनारा ऐसा दिखाई दे, थोड़ा अच्छे से बनाते हैं, या तो किनारा आपको ऐसा भी दिखाई दे सकता है, या तो किनारा आपको ऐसा भी तो दिखाई दे सकता है। तो किनारे अलग-अलग प्रकार के आपको दिखाई दे सकते हैं। डन, एपेक्स हो गया, मार्जिन हो गया, ठीक है। Leaf जिस स्ट्रक्चर से निकली रहती है बच्चों, इसे आप कहते हो पेटियोल, ठीक है। क्या कहते हो? पेटियोल, ठीक है। पेटियोल, पेटियोल वो डंडी है जिससे leaf जुड़ी हुई रहती है, ठीक है। दोनों के बीच में what is the पहचान ऑफ द leaf मेरे बच्चों, what is the पहचान ऑफ द leaf? हर leaf के पास एक एक्सिलरी बड होनी जरूरी है। अगर एक्सिलरी बड नहीं है तो मान लेना कि वो leaf नहीं है, फिर वो क्या है? वो लीफलेट है। बताऊंगी इसके बारे में। क्या समझा मेरे बच्चों ने? मेरे बच्चों ने ये समझा अभी तक। जो स्ट्रक्चर मुझे दिखता है वो है leaf ब्लेड, जो टिप पर है this is apex, जो साइड में है this is margin, जिस स्ट्रक्चर से leaf जुड़ी हुई है this is called as petiole. Done. और leaf का एक स्पेशल कैरेक्टर ये है कि उसके पास एक्सिलरी बड होनी चाहिए, ठीक है। एक्सिलरी बड, ऑक्सिलरी बड, जो मन करे वो बोलते रहो, ठीक है। अब हम किसके बारे में बात करें? पेटियोल हो गया। बेस क्या होता है? Leaf बेस, जो ये, ये surface, this is called as leaf base, ठीक है। डन। आइए अब हम बात करते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं आ, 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 किस कलर से बनाऊं यार, ओके। नाउ ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई देता है किसी भी leaf के सेंटर पर, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई देता है ना, ये this is called as midrib, this is called as midrib. Done. ये है मिडरिब, इसमें जाइलम फ्लोएम होते हैं। अब इस मिडरिब से बहुत सारी और भी चीजें बाहर निकल सकती है, it is like that only, ठीक है। तो मिडरिब और ये क्या है, इसकी वेन्स, ठीक है। हो सकता है कि इस वेन से और भी वेन्स निकली हों, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, ओके। सो these are जो और बाहर निकली हुई है, this is called as veinlet, veinlet. अब समझो, this is बस that's it, ये हो गया आपके वेन, आपके leaf का स्ट्रक्चर। डन। एक और चीज समझो, देखो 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 देखो, कभी कभी ऐसा होता है कि ये जो पेटियोल है इस जगह पर दो leaf लाइक और स्ट्रक्चर बाहर आ जाते हैं, जिसे आप कहते हैं स्टिप्यूल, जिसे आप क्या कहते हो, स्टिप्यूल। क्या समझा मेरे बच्चों ने? स्टिप्यूल, ठीक है। क्या समझा कि कभी-कभी leaf जहां से जुड़ी हुई है स्टेम से, कभी-कभी वहां पर दो leaf लाइक स्ट्रक्चर आ जाते हैं जिसे हम कहते हैं स्टिप्यूल। डन, ओके। अब आ जाओ, बस इतना ही है, इतना ही है, बस हो गया। आ जाओ, देखो चलो अब स्ट्रक्चर आपके स्लाइड में क्या लिखा है वो देख लो। सबसे पहले है leaf बेस। सबसे पहले क्या है मेरे बच्चों? Leaf बेस, ठीक है। एक चीज और दिखाती हूँ, leaf बेस कैसा है भैया? Leaf बेस जो आपको, जब आप leaf को उठाते हैं, जब आप क्या करते हैं, leaf को उठाते हैं तो आपको जो स्ट्रक्चर दिखाई देता है this is called as leaf base, ठीक है। अब leaf बेस में आपको मार्जिन मिलेगा, leaf बेस में ही आपको एपेक्स मिलेगा, leaf बेस में और भी बहुत सारी चीजें आपको मिलेंगी। चलिए, सो leaf का स्ट्रक्चर समझ गए। Leaf बेस देखिए, सबसे lower most basal part of the leaf by which leaf is attached to the nodes of the stem, this is called as leaf base, ठीक है। तो leaf बेस क्या है, ये देखो, ये देखो, आ जाओ, leaf base, this is the leaf base. ये जो आपको हिस्सा दिखाई दे रहा है this is the leaf base, ठीक है। ओके, क्या समझा आपने? देखो ये पेटियोल है, ये leaf है, पर यहां से जब वो अटैच हुई है, ठीक है, leaf बेस, मैडम leaf का अटैचमेंट leaf बेस कहलाएगा, ऐसा नहीं है बच्चों। पूरा जो leaf जिस आखिरी में जिस चीज से जुड़ी हुई है, क्योंकि petiole is a part of leaf बच्चों, petiole is a part of leaf, तो पेटियोल जिस हिस्से, जिस जगह से जुड़ा हुआ है स्टेम से, this is called as leaf base. ये leaf बेस नहीं है, this is not the leaf base, wrong, this is the leaf base. Done, समझ में आ गई आपको बात? आओ देखो, सो ये हो गया leaf बेस, leaf बेस के ऊपर है पेटियोल, पेटियोल के ऊपर है लेमिना, ठीक है। तो जब आप leaf को देखते हैं तो जहां से जुड़ी हुई है leaf, ठीक है, जहां से आपका पेटियोल जुड़ा हुआ है, leaf नहीं पेटियोल जहां से जुड़ा हुआ है वो उसका leaf बेस कहलाता है। जब आप ऐसे leaf को देख रहे हैं तो पेटियोल डंडी जिस स्टेम से जिस जगह पे जुड़ी हुई है, leaf base. So lower most part होता है leaf का जिससे leaf अटैच होती है नोड से, this is called as leaf base. Leaf में bear small leaf like structure, this is called as stipule, जो मैंने बताया। Leaf बेस पर ही आपको ऐसा एक leaf लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देगा जिसे आप स्टिप्यूल कहते हैं, ठीक है। In monocot leaf base expand to form a sheath covering from stem, बताऊंगी मैं इसको इन सब। अच्छा, अब आपको थोड़े से leaf बेस के मॉडिफिकेशंस बता देती हूँ। देखो जैसे कि आ, मेज में, भुट्टा में अगर आपको बात करूं मैं, ऐसा leaf बेस के मॉडिफिकेशन है ये, जरा सा थोड़ा सा देख लो, है ना, leaf बेस मॉडिफिकेशन, हालांकि <laughs> ये आपके उसमें ना होगा पर सुन लो। Leaf बेस के दो मॉडिफिकेशन होते हैं, एक होता है leaf शीथ, ठीक है, और एक होता है पुलवाइनस। ये क्या होता है यार मैडम, ये क्या बता रही हो आप यार? देखो कभी कभी ऐसा होता है, हालांकि I am not able to make this but ठीक है, यहां से आपकी leaf जुड़ी हुई है, ठीक है, तो कभी कभी ये जो leaf बेस है, this is the leaf base ना, So this is the leaf base. ये क्या है आपका leaf बेस। कभी-कभी leaf बेस के चारों तरफ एक शीथ बन जाती है। क्या बन जाती है? पूरा शीथ बन जाती है। This is called as sheath, ठीक है। और ये पाई जाती है आपके मेज में, ठीक है। हालांकि इसका कोई वो नहीं है, पर अपन को पढ़ना है। नाउ ये एक स्टेम है। कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे पुलवामा अटैक में क्या हुआ था, मिसाइलें गिरी थी, आतंकवादी आ गए थे, मार मार के जो है तो लोगों को सुझा दिया था, ठीक है। फिर वो बात अलग है कि हम लोगों ने उनकी धज्जियां उड़ा दी, पर जब मार मार के सुझाया तो leaf बेस क्या हो गया, सूज गया। leaf बेस क्या हो गया, सूज गया। और ये पेटियोल वैसे ही रहेगा, पेटियोल कैसा रहेगा, ऐसे ही रहेगा, और यहाँ से leaf जुड़ी रहेगी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, पल्वाइनस। क्या हो गया, पल्वाइनस, ठीक है। इसको पल्विनस भी कह सकते हैं। क्या समझा आप लोगों ने? हमने ये समझा कि leaf बेस वो हिस्सा है जो पेटियोल को किससे जोड़ता है, आपके स्टेम से जोड़ता है, ठीक है। अब leaf बेस में हो सकता है leaf बेस मॉडिफाई होकर शीथ बना ले पेटियोल के चारों तरफ, हो सकता है कि leaf बेस स्वेलअप हो जाए, and the swell up is called as pulvinus, ठीक है, पल्विनस भी कहते हैं इसको। ए, अच्छा, ये पल्वाइनस किसका स्ट्रक्चर किसका है आप बताओ? leaf बेस किसमें स्ट्रॉन्ग होता है, मतलब फूल जाता है? Example is the leguminous plant, example is leguminous plant बच्चों, किसमें? लेग्यूमिनस प्लांट में पल्वाइनस सूज जाता है या leaf बेस सूज जाता है, जिसे हम पल्वाइनस कहते हैं। लेग्यूमिनस प्लांट कौन होता है, कौन होता है? दाल हो गई, मटर हो गई, चना हो गया, सोयाबीन हो गया, राजमा हो गया, छोले हो गया, चिक्के छोले हो गया, जो भी मन करे, जितने भी दाल वाले एलिमेंट है ना सब लेग्यूमिनस है, ठीक है। ये क्लियर हो गया सबको leaf बेस क्या होता है। leaf बेस के दो मॉडिफिकेशन पढ़ा दिए मैंने आपको। leaf के कौन कौन से हिस्से पढ़ने थे हमने, leaf बेस पढ़ना था, पेटियोल भी पढ़ा दिया मैंने आपको, ठीक है। पेटियोल क्या होता है, वो डंडी होती है जिससे leaf जुड़ी होती है, स्टेम से leaf बेस समझ गया। पेटियोल जिस जगह पे स्टेम स्टेम से अटैच होता है, this is called as leaf base. दो मॉडिफिकेशन पढ़ाया, that is the sheath of leaf base and the petiole. Done, आगे बढ़े। पेटियोल क्या होता है देखो, पढ़ लो, ठीक है। सिलिंड्रिकल स्टॉक होता है, देखो, it join the leaf base with the leaf blade, ठीक है, leaf base with the leaf blade called as petiole. Leaf blade क्या होता है, ये जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है ना, this is leaf blade. तो पेटियोल leaf ब्लेड को स्टेम से जोड़ने का काम करता है, leaf बेस से जोड़ने का काम करता है। It hold the leaf blade to provide sufficient light to the leaf. देखो यही कारण है, पेटियोल की वजह से, पेटियोल की वजह से ही आपकी जो leaf रहती है ना वो हमेशा सनलाइट पे रहती है। कितनी हवा चल जाए, कितना पानी गिर जाए, कितनी बाढ़ आ जाए, पेड़ गिर जाता है पर पत्तियां नहीं गिरती, ठीक है। Okay, petiole allows leaf blade to flutter in the wind, ठीक है, इधर उधर तैरने में, उड़ने में, घूमने में, हवा में इधर उधर अपने पंख फैलाने में मदद करती है, ठीक है। It it produces cooling effect in the leaves, ठीक है, हिलाता है तो जैसे ठंडी होती लीव्स, ठीक है। ओके, तो ये क्लियर हो गया सबको, leaf बेस क्लियर हो गया। leaf बेस जहां से पेटियोल जुड़ा होता है, ठीक है। पेटियोल क्या होता है, पेटियोल इस हिस्से को leaf बेस से जोड़ने का काम करता है। Now leaf blade के बारे में बात कर रहे हैं।
चलिए, leaf ब्लेड क्या होता है भैया? Leaf जो आपको दिख रही है, this is called as leaf blade. Leaf blade के कुछ हिस्से हैं, this is the apex of the leaf blade, this is the margin of the leaf blade, ठीक है। Now this is the petiole of the leaf blade, ठीक है। पेटियोल किससे जुड़ा है? पेटियोल जुड़ा है यहाँ पर leaf बेस से। Leaf बेस के मॉडिफिकेशन क्या पढ़े मेरे लल्ला ने? आपने पढ़े पेटियोल और the sheath, ठीक है। इसमें दो leaf लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे आप स्टिप्यूल कहते हैं। नाउ अब आपको समझना है क्या बोल रही हूं मैं। सो, जो पार्ट एक्सपेंड है, जो पार्ट आपको दिखता है वो होता है leaf ब्लेड। बहुत सारी वेन्स और वीनलेट होती हैं इसमें। अब आपको थोड़ी सी बात समझाती हूँ। देखो, जैसे मान लो कि मैं कोई leaf ब्लेड बना रही हूँ, एक leaf बनाती हूँ, ठीक है। I think it is suppose that कि मैंने ये एक leaf बनाई है, ठीक है। तो सेंटर पर जो leaf रहती है ये कहलाती है मिडरिब, ठीक है। This is called as midrib. अब आपको पता है कि मिडरिब, देखो पूरे leaf को तो सपोर्ट देने के लिए पेटियोल है, पर पूरे leaf को डंडी से, स्टेम से जोड़ने के लिए तो पेटियोल है, पर बात यह है कि इतना पानी गिरने के बावजूद इतनी पतली पतली जो लीव्स होती हैं फटती क्यों नहीं है, खराब क्यों नहीं होती हैं? थोड़ी बहुत खराब भी हो जाती है पर ज्यादातर खराब नहीं होती, due to the midrib. Midrib is the largest vein, ठीक है। मैडम वेन तो हमारे में होती है जो ब्लड सर्कुलेशन कराती है, leaf में कैसे वो हो गई? मिडरिब जो है ये एक टाइप की वेन ही है। इसके अंदर क्या होता है? जाइलम एंड फ्लोएम। देखो चाहे पौधे का कोई भी हिस्सा हो ना, उसे हमेशा खाना, पानी और मिनरल दोनों चाहिए। तो अगर मैं किसी पत्ती की बात करूं तो पत्ती पे सेंटर पे जो रहता है this is called as midrib. Midrib में सबसे अधिक जाइलम एंड फ्लोएम होते हैं। क्या करते हैं बेटा? अब जाइलम जो है, जाइलम की वेसल क्या करेंगी, जब पानी लेके आएंगी तो जाइलम की वेसल सब जगह थोड़ी घुसती रहेंगी, तो जाइलम वेसल जो है वो किसको पानी देता है? मिडरिब को पानी देता है, ताकि तुम leaf को पानी दो। उसके बाद मिडरिब जो खाना leaf बना रही है वो जाइलम को कैसे मिलेगा या बाकी पार्ट्स को कैसे मिलेगा, इस मिडरिब में लोड हो जाते हैं, ठीक है। So it is the largest vein. अब इससे बहुत सारी और वेनें निकल सकती हैं, ठीक है, ये बहुत सारी वेन निकलती हैं, तो इसको स्मॉल वेन कहते हैं। ये भी जाइलम एंड फ्लोएम की ही बनी होती हैं। अब मेरा क्वेश्चन ये है, मैडम खाना और पानी पहुंचाने के अलावा और कोई काम करती हैं? बिल्कुल, ये जो होती हैं, ये जो वेन्स आपको दिखाई दे रही हैं, लार्जेस्ट वेन है और ये वीनलेट्स हैं, ठीक है, ये वेन्यूल्स, जैसे आपके छोटे छोटे बड़े बड़े वेन्स के बहुत सारे वेन्यूल्स होते हैं, वैसे ही इनके पास भी बड़े वेन से बहुत सारी दूसरी वेन्स निकली हुई होती हैं। इनका काम क्या होता है? इनका दूसरा काम होता है बच्चों सपोर्ट। कितनी भी आंधी तूफान आ जाए ये leaf का साथ कभी नहीं छोड़ती हैं। कितनी भी आंधी तूफान आ जाए ये leaf को उसी ऐसे ऐसे खड़ा करने में मदद करती हैं। कितना भी आंधी तूफान आ जाए ये leaf को उसी जगह पर कभी भी इधर उधर हिलने नहीं देती हैं, ठीक है। हिलती तो हैं पर यह है कि फटेगी नहीं, ठीक है, सपोर्ट करेगी। Leaf का शेप मेंटेन करने में भी इसका बहुत बड़ा रोल है। देखो देखो मेरी बात, जैसे तुम्हारे बॉडी में बोन्स होती है ना, पर इनके पास ऐसे बोन्स वोन्स नहीं, तो उनके पास क्या पूरा ऐसे वेन्स का सिस्टम होता है। This is called as midrib and veins, ठीक है ना। Prominent vein present in the middle of the leaf, this is called as midrib, सबसे बीच वाली, पढ़ाया मैंने आपको अभी। It provides rigidity, rigidity and strength to the leaf blade, पढ़ाया मैंने आपको। तो अपने पास बोन्स हैं तो हमारी बॉडी को बोन स्ट्रक्चर दे सकता है, पर इनके पास कोई बोन वोन नहीं है, इनके पास यही जाइलम फ्लोएम है। अब जाइलम फ्लोएम इतने बड़े नहीं होंगे जितने रूट और स्टेम में होते हैं, पर इसमें भी होते हैं, ठीक है। It act as a channel for transporting water, सीधी बात है, मिडरिब में जाइलम फ्लोएम है तो it act as a channel for the transporting water as well as what, as well as the, as well as food, ठीक है। अब बच्चों, so we have completed what, now let me check it once, क्या पढ़ाया मैंने आपको। तो हमने शुरू कर दिया है leaf का स्ट्रक्चर, we have done leaf का स्ट्रक्चर we have done. एक बार आपको प्रोवाइड दिखा देती हूँ leaf बेस क्या है। जिस जगह से पेटियोल जुड़ा हुआ है this is called as leaf base, leaf base done. एक बार यहीं पे बना के बता देती हूँ। जिस डंडी से leaf जुड़ी हुई होती है this is called as petiole. जो पार्ट एयर में एक्सपोज है this is called as leaf blade, ठीक है, this is called as leaf blade. So मैंने आपको यहाँ पे छोटे छोटे डायग्राम्स भी बता दिए कि यहाँ पर कौन क्या होता है, ठीक है। सो बच्चों, I think we have done with the structure, we have done, first topic हमारा कंप्लीट हो गया, डन। अब आते हैं हम वेनेशंस पे, ठीक है। अब देखेंगे, अब यहाँ आ जाइए सब लोग, क्या बोला मैंने, ओके। अब मैंने आपको क्या बोला कि मिडरिब वेन्स है, वेन्स है, पर जैसा मैंने बनाया क्या सब जगह वैसा ही होता है क्या? है जैसा मैंने आपको दिखाया है क्या सारे प्लांट में सारी लीव्स में आपको ऐसा ही दिखाई देता है क्या? तो मेरा आंसर है नहीं, सारे प्लांट्स में ऐसा नहीं दिखाई देता है। देखेंगे ध्यान से, विनेशन। अब हम पढ़ेंगे वेनेशन। वेनेशन क्या होता है? जैसे आपकी बॉडी में वेन्स का क्या अरेंजमेंट है, कौन सी लार्जेस्ट वेन है, कौन से वेन्यूल्स निकली होती हैं, तो हम पूरा एक वेनस सिस्टम पढ़ते हैं। तो ऐसे ही लीव्स में भी हमको किस तरीके से जाइलम फ्लोएम की वेन्स अरेंज है उसे पढ़ना जरूरी है। So let's start with the veins. बच्चों एक चीज जो मुझे शायद छूट गई, leaf शीथ का मैंने आपको एग्जाम्पल नहीं बताया मेरे प्यारे बच्चों को, ऐसे गलत बात, गलत बात। Leaf शीथ का एग्जाम्पल है ग्रासेस, ग्रासेस, ठीक है। ग्रासेस में होता है कि जो आपका leaf बेस होता है उसके चारों तरफ ये शीथ बना देता है। हालांकि ग्रास तो ऐसी दिखती नहीं, ग्रास तो ऐसी दिखती है, तो leaf कैसे दिखते हैं, ऐसे चारों तरफ ऐसे ऐसे शीथ बनाने का काम करती है। पल्विनस किसमें जब पाया जाता है, फेबेसी जो फैमिली है, फेबेसी मतलब जो लेग्यूमिनस प्लांट इसमें पीवी आते हैं उसमें ये पाया जाता है, ठीक है। ये हो गया, चलो अब आ जाओ। So venation, what is the means of venation मेरे प्यारे बच्चों? Venation is the arrangement of, arrangement of veins Veins and veinlet. Veinlet मतलब वेन से जो ब्रांचेस निकलती, this is called as veinlet, into the lamina. Lamina के ऊपर आपकी वेन्स कैसी अटैच हैं उसे हम वेनेशन कहते हैं, ठीक है। अब वेनेशन बेसिकली दो प्रकार का होता है। वेनेशन दो प्रकार का होता है। एक होता है रेटिकुलेट वेनेशन, थोड़ा ज्यादा ही बड़ा एरो बना दिया है मैंने, है ना। एक होता है रेटिकुलेट वेनेशन, ठीक है। One is the reticulate venation number one, and number two is the parallel venation. अब ये क्या होता है? हाय हाय, ये क्या बता दिया मैडम आपने। अच्छा, वेन्स का काम आपको समझ में आया ना कि क्या काम करते हैं। वेन्स का काम क्या होता है बताइए? Leaf में पाए जाने वाली वेन का काम क्या होता है? जो मिडरिब है उसमें क्या है? जाइलम फ्लोएम है। बाकी मिडरिब से जो ब्रांचेस निकली उसमें क्या है? Xylem phloem. सो ये क्या काम करती है? Transportation of transportation of water and food, ठीक है। तो वेनेशन जो है, वेन्स काम करती है क्या Leaf में? ट्रांसपोर्टेशन और फूड और मिनरल, इन सबको ट्रांसपोर्ट कराती है लीव्स में। पर किस किस प्रकार का हो सकता है ये? चलो रेटिकुलेट वेनेशन बनाती हूँ। देखो जितना भी डाइकॉट प्लांट है ना, हमेशा एक चीज याद रखो, डाइकॉट है तो मजबूत है, और जो मजबूत है वो हमेशा जड़ें जो है अपनी फैला के ही बनाएगा। देखो कैसे, जो जैसे क्या होता है कि जो घर पे पुरानी बहू रहती है ना, वो हमेशा उसके जो पैर होते हैं वो नई बहू से ज्यादा जमे हुए होते हैं घर पे। बिल्कुल सही बात है, हैं? मतलब उसको पता रहता है कि नई बहू घर पे आने वाली है, तो वो पहले से ही क्या करती है, पूरा जाल बिछा लेती है, सास ससुर के मन पे अपना कब्जा कर लेती है, ताकि जैसे ही नई बहू आए तो उसका पत्ता कट जाए। तो जो पुराना है, जो मोटू है, ठीक है, जो जमा हुआ है, उस पर हमेशा रेटिकुलेट वेनेशन पाया जाएगा। रेटिकुलेट का मतलब समझते हो, जाल बनाना, ठीक है। और रेटिकुलेट को हमेशा याद रखना नई पुरानी बहू से, पुरानी बहू से। पुरानी बहू कौन है? जो जमी हुई है, ठीक है। दुनिया का नारा, जमे रहो तुम, ठीक है। तो जमी हुई बहू है, पुरानी बहू। तो डाइकॉट ज्यादा जमी हुई है कि मोनोकॉट? अब पुरानी बहू कौन है? डाइकॉट है ना। तो डाइकॉट जो लीव्स होती हैं उसमें हमेशा जाल बिछा के रखती हैं वो, ये याद रखेंगे सब लोग, ठीक है। तो जितने भी डाइकॉट प्लांट होते हैं ना, उनमें रेटिकुलेट वेनेशन पाया जाता है। अब मैडम इतनी देर से आप इसकी कहानी समझा रही, थोड़ा वेनेशन भी तो समझाओ कि क्या होता है। थोड़ी सी मैं ना leaves I am not very much satisfied.
चलो देखो बनाती हूँ, आई एम ट्राइंग सो, ठीक है, अब सही बनी है। चलिए, तो ये leaf बनाई मैंने, ठीक है। leaf किससे जुड़ी हुई है बच्चों? स्टेम से जोड़ देंगे, है ना। तो ये स्टेम है, ये है पेटियोल, ठीक है, पेटियोल, ये है leaf बेस, ठीक है, और एक है स्टेम, ये हो गया स्टेम, डन, ठीक है। अब समझो रेटिकुलेट वेनेशन में भैया मेरे ऐसा है कि आपके पास मिडरिब तो पाई ही जाएगी, मिडरिब को छोड़ना नहीं है आपको। और मिडरिब तो चाहे किसी भी वेनेशन की बात कर रहे हैं, सबसे प्रोमिनेंट, सबसे मोटी जो वेन होती है उसको मिडरिब ही कहते हैं। मिडरिब हो गई। अब मिडरिब से ऐसी वेन्स निकलेंगी, पर ये वेन्स जो है ये ऐसे जाल के फॉर्म में आपको दिखाई देंगी, ठीक है, it is like that only, ठीक है। पूरे प्लांट में ऐसा आपको जाल जैसा दिखाई देगा, this is called as reticulate venation, ठीक है। तो मिडरिब से असंख्य वीनलेट्स आपको बाहर दिखाई देंगी, और जिसके में जितनी वेनलेट होगी इसका मतलब ये कि वो उतनी स्ट्रांग पत्ती है, जिसके में जितनी वेनलेट होगी इसका मतलब ये कि उतना ज्यादा खाना और पानी वो ट्रांसपोर्ट करती है। तो जो न-, पुरानी बहू है उसको पता है कि घर पे किसको कितना खाना खाना है। पुरानी बहू जो है उसको पता है कि मुझे, मैं ज़्यादा तेज हूँ, नई बहू को मैं अच्छे से रखूंगी नहीं तो मैं अपने पैर जमा के रखूंगी। तो पुरानी बहू मतलब डाइकॉट प्लांट में हमेशा रेटिकुलेट वेनेशन पाया जाता है। मिड्रिब से बहुत सारे वेन्स निकलते हैं जो पूरे पत्तियों में फैले रहते हैं। ये, ये सिग्निफाई करते हैं कि जो भी डाइकॉट प्लांट होता है उसकी लीव्स को ज़्यादा पानी, न्यूट्रिशन, ये सारी चीज़ें चाहिए। नाउ पैरेलल वेनेशन जो है ये मोनोकॉट का कैरेक्टर है, ठीक है। अब ये जो है ये पैरेलल वेनेशन क्या है, ये नई बहू में पाए जाते हैं। नई बहू कौन है? जो कमजोर है, ठीक है, नई बहू में पाए जाते हैं जो कमजोर है। अब नई बहू कौन है, उसको पता है कि पुराने से तो लड़ नहीं सकती, तो पैरेलल चलेगी वो, ठीक है, साथ साथ चलेगी, ठीक। अब पैरेलल वेनेशन हमारे पास दो प्रकार का हो सकता है, या तो मिडरिब से, ध्यान से देखो, या तो पैरेलल वेनेशन ऐसा हो सकता है, पैरेलल ही चलो आप, ठीक है, ये, या तो पैरेलल वेनेशन ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा भी बहुत सारे मिडरिब, मिडरिब को अलग कलर से बना देती हूँ, है ना, रेड से बना देते हैं। So this is the midrib, ठीक है, this is the midrib, okay. तो पैरेलल वेनेशन बच्चों ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। सो ऐसा भी हमारा पैरेलल वेनेशन हो सकता है, दो टाइप का। किसमें पाया जाता है? नई बहू। नई बहू मतलब क्या हो गया एग्जाम्पल इसका, मोनोकॉट, ठीक है, मोनोकॉट। क्लियर हो गया सबको venation. Venation is what? It is the arrangement of the veins which contain xylem and phloem into the leaf. So we have basically two types of venation. Reticulate जो डाइकॉट प्लांट का कैरेक्टर है, एग्जाम्पल इज डाइकॉट, और पैरेलल वेनेशन जो कि मोनोकॉट का एग्जाम्पल है, ठीक है। पढ़ लेते हैं, आइए।
ओके, चलिए वेनेशन देख लेते हैं क्या है। वेनेशन, Leaf ब्लेड कंटेंट, अगर आप देखो यहाँ से देखो ये मिडरिब है, मिडरिब से वेन्स निकल रही हैं, वेन से बहुत सारे जो है आपको वीनलेट्स दिखाई दे रहे हैं। तो ये कौन सा वेनेशन है बच्चों? This is the reticulate venation. ये कैसा वेनेशन दिखाई दे रहा है आपको? रेटिकुलेट वेनेशन, जिसमें ये हो गई आपकी midrib, midrib is the main vein जिससे आपकी बहुत सारी दूसरी वेन्स निकलती है। Arrangement of veins and veinlet in the lamina or the leaf blade is called as venation. दो प्रकार का वेनेशन होता है, रेटिकुलेट और पैरेलल वेनेशन। ठीक है, रेटिकुलेट वेनेशन में क्या देख रहे हो? ये देखो, ये मिडरिब आपको दिखाई दे रही, एम आर लिख दे रही हूँ, मिडरिब। ठीक है, मिडरिब, मिडरिब से ये वेन निकल रही है और इससे कितने सारे जाल निकल रहे हैं। ठीक है, पीपल का पत्ता है। It form a network general present in dicot, peepal, hibiscus, जितने भी डाइकॉट प्लांट है। ठीक है, पैरेलल वेनेशन देखो, पैरेलल वेनेशन जितने भी मोनोकॉट प्लांट होते हैं उनमें पैरेलल वेनेशन पाया जाता है, जिससे मिडरिब से, बनाना की पत्ती है आप देख रहे हो, मिडरिब से सिर्फ parallel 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 venation निकलती जा रही, वेनलेट्स निकलती जा रही है। Veins run parallel to each other within the lamina, it occur in the monocot, example is the banana. ठीक है बच्चों, so I think we have done with the venation. आ जाओ देखो, सो हमने दूसरा टॉपिक भी कर लिया ना, बहुत आसान है। Leaf तो बहुत ही आसान चीज है यार। Leaf मतलब जितने भी स्टेम हो गया, रूट हो गया, उनमें सबसे अधिक आसान Leaf ही है। So we have done with the venation also. Now, now अब मैं आपको क्या बताने वाली हूँ, टाइप्स। अरे यार एक टॉपिक और मैंने यहाँ पे छोड़ दिया जो मुझे पढ़ाना है यहाँ पे यार। अ, इसको अपन चार नंबर दे देते, इसको अपन पांच नंबर दे देते, ये तो भूल ही गई मैं। टाइप्स ऑफ लीव्स हैं, टाइप्स ऑफ लीव्स, ये तो पढ़ाना ही भूल गई। ये हो गया अपना तीन नंबर। ठीक है, अब हमने पहले दो टॉपिक कर लिए, स्ट्रक्चर कर लिया, वेनेशन कर लिया। अब मैं आपको पढ़ाऊंगी टाइप्स ऑफ लीव्स के बारे में। सो शुरू करें बिना देरी किए। हाँ, मैं ये समझ गए आप लोग स्ट्रक्चर ऑफ, uh, लीव्स, कुछ नहीं समझ में आया please let me know. Okay, ये वेनेशन हो गया हमारा, पैरेलल हो गया, नई बहू पुरानी बहू। अब हम बात करेंगे किसकी, टाइप ऑफ लीव्स की। टाइप्स ऑफ लीव्स, चलो मेरे प्यारे बच्चों टाइप्स ऑफ लीव्स देखो। अरे यार मैडम अब ये तो वीनलेट कैसे पैरेलल और रेटिकुलेट, अब Leaf में भी टाइप है, क्यों नहीं है? हैं तुमको क्या लगता है सब चीज जो है तो जो दुनिया में आसान है? देखो भाई ये बायो लियो ना तो इतनी जद्दोजहद तो अपनी को करनी ही पड़ेगी। दो प्रकार की लीव्स होती हैं हमारे पास, एक होती है सिंपल, सिंपल लीव्स और एक होती है कंपाउंड लीव्स। आय हाय ये क्या बोल दिया आपने, कंपाउंड लीव्स। ठीक है, सिंपल Leaf और compound leaf. We have basically दो प्रकार की Leaf, सिंपल Leaf और कंपाउंड लीव्स। ठीक है, इतनी बात सबको क्लियर हो गई। Now let's start with the simple leaf.
हो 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 सिंपल leaf के बारे में बात करेंगे हम लोग। चलिए देखिए सिंपल leaf क्या होती है। सिंपल सिंपल है, इनका जीवन बहुत ही सरल है, बहुत सरल है। ये क्या करते हैं, ये कभी भी किसी के मैटर पे टांग नहीं अड़ाते। जैसे मैं हूँ, बहुत ही सिंपल लड़की हूँ मैं, बहुत सिंपल, बहुत बाढ़ में जाए दुनियादारी का अपना काम बनता, बाढ़ में जाए जनता। ये भी बिल्कुल वैसी ही है, ठीक है, ये बिल्कुल वैसी ही है। कैसी है देखो ध्यान से। एक leaf बना ले हम लोग, किस कलर की बनाए हैं? अभी मेरा ग्रीन कलर से बनाने का बना है तो ग्रीन कलर से बनाती हूँ। चलो एक leaf बना लेती हूँ मैं। एक leaf बना ली मैंने। अब leaf मैडम आप तो बोल रहे थे एक बना रहे हैं, पर आप यहाँ पे दो बना रही हैं। चलो अरे यार, अरे यार अच्छी नहीं बनी है ना, थोड़ी और अच्छी बनाते हैं। ठीक, चलो ठीक है, काम चला हुआ है। मिडरिब बना लीजिए दोनों का, मिडरिब बना लीजिए, मिडरिब बना लिया आपने, यहाँ पे मिडरिब बना लीजिए। ओके, बना लिया आपने मिडरिब। अब आप क्या समझ रहे हो उससे, क्यों बनाया मैंने दो leaf? क्योंकि दोनों leaf की मार्जिन आपको अलग-अलग प्रकार की दिख रही है। इसकी मार्जिन कैसे दिखाई दे रही है आपको बच्चों? इसकी मार्जिन हमें स्मूथ दिखाई दे रही है, हैं? इसकी मार्जिन हमें कैसी दिखाई दे रही है? स्मूथ। पर इसकी मार्जिन में हमको क्या दिखाई दे रहा है? इंसिशन। हाँ, इंसिशन। इसकी मार्जिन में हमें क्या दिखाई दे रहा है? इंसिशन। इंसिशन का मतलब कब क्या होता है? कट। दोनों में आपको क्या सिमिलैरिटी दिखाई दे रही है? ध्यान से देखो, दोनों में आपको क्या सिमिलैरिटी दिखाई दे रही है? दोनों में हमें एक सिमिलैरिटी ये दिखाई दे रही है कि सिंपल leaf में margin never touch the midrib. क्या समझा आपने? क्या समझा आपने? अगर आप इस leaf का कट देखो तो कट तो है इसमें, कट तो है ऐसा ऐसा, पर कोई भी कट जो है वो मिडरिब को नहीं छू रहा है, कोई भी कट मिडरिब को नहीं छू रहा है, ठीक है। तो ऐसी लीव्स जिसमें मार्जिन कभी मिडरिब को नहीं छूता है उसे हम सिंपल leaf कहते हैं। बहुत ही सिंपल है, मिडरिब अपने चले जा रही है और अपना मार्जिन अपना चला जा रहा है, तो उसका मार्जिन कैसा है? इरेगुलर है, स्मूथ नहीं है। इसका मार्जिन स्मूथ है, पर दोनों में सिमिलैरिटी ये है कि मार्जिन कभी भी मिडरिब को छुएगा नहीं, बाद में जाए अपने को कुछ नहीं टच करना है इसको, ठीक है। देख लीजिए आप, पैरेलल वेनेशन तक तो हो गया है। अब थ्योरी क्या कहती है, आ जाओ देखते हैं। सिंपल leaf, सिंपल leaf में आप देखो कि मार्जिन मार्जिन कटे फटे हैं, कटे फटे हैं, पर मार्जिन जो है वो बिल्कुल स्मूथ leaf दिख रही है, ठीक है। कोई भी मार्जिन जो अंदर घुस के मिडरिब को नहीं टच कर रहा है, ठीक है। देखो मार्जिन इरेगुलर मार्जिन है, पर कोई भी की मार्जिन जो है वो, अ, टच नहीं कर रहा है मिडरिब को। So this is the type of mid, this is the type of simple leaf. अब आते हैं भैया हम लोग, आइए आइए, अरे यार अब हम लोग पढ़ते हैं कंपाउंड लीव्स के बारे में। चलिए चलिए चलिए, देखिए अभी मैं कंपाउंड leaf के टाइप आपको बताती हूँ, पर सबसे पहले ये तो समझ लो कि कंपाउंड leaf होता क्या है। देखो कंपाउंड leaf, कंपाउंड leaf इनको ना बहुत ही दुनिया में उंगली करने की बहुत मची रहती है इनको, बहुत ही मच, बहुत ही मचा हुआ आदमी है ये, ठीक। कैसे कैसे ये क्यों है मचा हुआ आदमी? देखो ये एक मिडरिब बनाओ, ये एक सिंपल leaf बनाओ पहले, ठीक है, सिंपल leaf बनाओ पहले। कभी कभी क्या होता है, कभी कभी क्या होता है कि ये जो मार्जिन है ना, ये कट के अंदर घुस जाता है, और, और क्या होता है भैया, मार्जिन जो है वो कट के अंदर घुस जाता है, ऐसे ऐसे मार्जिन कट के अंदर घुसेगा और मिडरिब से अटैच होता जाएगा। It is like that. Margin cut के अंदर घुसेगा और मिडरिब से अटैच होता जाएगा। It is like that है, इट इज लाइक that. ये क्या हो गया मैडम, ये क्या हो गया, समझो क्या है ये। देखो एक तो पहले मिडरिब बनाओ, पेटियोल बनाओ। देखो जब आपकी leaf जो है वो मार्जिन को टच करने लगे, जब आपकी leaf मार्जिन को ऐसा टच करने लगे ऐसा, तो ये कंपाउंड leaf है बच्चों। ये क्या है, कंपाउंड leaf. अभी आपको समझाती हूँ क्या है ये। मार्जिन जो है मिडरिब को देखो, leaf जो है वो मार्जिन को टच कर रही है, पर इन दोनों में अंतर क्या है ध्यान से समझो। मैडम इसमें तो मैडम हमको तो बहुत सारा leaf दिख रहा है, मैडम इसमें तो हमको बहुत सारा leaf दिख रहा है, आप तो बोल रही हो कि ये देखो ये है सिंपल leaf, ये है compound leaf, this is simple and this is compound. अब मैडम हमको इसमें एक leaf तो दिख ही नहीं रहा है, हमको तो इसमें बहुत सारी leaf दिख रही हैं। बेटा ये leaf नहीं है, ये leaf नहीं है, समझे आप? This is not leaf, this is leaflet, this is not leaf, this is leaflet and this is the leaf.
क्या है फर्क दोनों में? और ये जो मिडरिब जो आपको दिख रहा है, ये जो मिडरिब है ना, this is midrib. Compound leaf में अब हम इसको क्या कहते हैं, दिस इज सिंपल कंपाउंड, इसे आप कहते हैं रैकिस। क्या कहते हैं? रैकिस। समझो बात को मैडम, ये एक leaf है, ये पूरे को आप एक leaf कह रहे हैं। मैडम इसमें तो हमें बहुत सारी leaf दिख रही हैं, तो मैं कैसे मान लूं कि ये एक leaf है, ये पूरी एक leaf है, ये पूरा एक leaf है बच्चों, ये पूरा एक leaf है, है ना। और इसमें जो पत्तियां आपको दिख रही हैं, जो ऐसे leaf जैसा दिख रहा है, this is not leaf, this is leaflet. Madam मैं कैसे मान लूं, कैसे मान लूं मैं कि ये लीफलेट है, leaf नहीं है? हम तो आज तक ये समझते थे कि इमली का पत्ती देखते हैं तो सारी पत्तियां ही उसकी ना। ये जो आपको पूरा दिख रहा है, this is the leaf and one पत्ती like structure, this is called as leaflet. कैसे जानूँगी मैं? देखो, हाँ, ये स्टेम है, ठीक है, this is the stem, okay. Label कर रही हूं मैं, ध्यान से देखना है ना, नहीं तो यहाँ गड़बड़ हो जाएगा। This is stem, this is petiole. अब यहां पर क्या पाया जाता है आपका, यहां पर क्या पाया जाता है बताइए? यहां पर पाई जाती है आपकी बड ना, कौन सी बड पाई जाती है? ऑक्सिलरी बड पाई जाती है, ऑक्सिलरी बड बोलिए। तो हाँ, leaf का कैरेक्टर क्या है कि उसके बेस पर ऑक्सिलरी बड पाई जाएगी, है ना। ये तो हम लोगों ने पढ़ा है कि भैया स्टेम का कैरेक्टर है कि उसके ऊपर पर एपिकल बड पाई जानी चाहिए। leaf का कैरेक्टर यह है कि वो नोड से जुड़ी हुई होनी चाहिए और वहां पर ऑक्सिलरी बड होनी चाहिए। अब यहाँ पर कहाँ है ऑक्सिलरी बड? अगर ये leaf होती तो यहाँ पर ऑक्सिलरी बड होना चाहिए था, अगर कायदे से ये leaf होती तो यहाँ ऑक्सिलरी बड होना चाहिए था, यहाँ होना चाहिए था, यहाँ होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए, पर कहीं भी नहीं है। यहाँ पर ऑक्सिलरी बड कहीं नहीं है। तो आपको पता है कि ऑक्सिलरी बड कहाँ पर है? इस पूरे में ऑक्सिलरी बड यहां पर है, this is the auxiliary bud, ठीक। सो ऑक्सिलरी बड अगर यहां पर है, this is the petiole, this is the leaf base, तो अगर ऑक्सिलरी बड यहां पर है तो ये पूरा leaf ही तो हुआ। बोलिए, हर लीफलेट के बेस पे नहीं है ऑक्सिलरी बड, तो हम इसे एक सिंगल leaf, इसको एक सिंगल, इसको एक सिंगल leaf, इसको एक सिंगल leaf, इसको एक सिंगल leaf नहीं कंसिडर कर सकते। इस पूरे leaf के बेस पर यहां पर है ऑक्सिलरी बड, तो इसलिए हमें इसे एक leaf कंसिडर करना पड़ेगा। और ये जो छोटे छोटे आपको दिख रहे हैं, जो मिडरिब्स अटैच दिख रहे हैं, this is leaflet. So the group of leaflet which are attached to the midrib and whole structure is called as leaf, ठीक है। और आपको इसमें क्या दिखा कि ये तो इसमें तो कोई डिवीजन नहीं है, तो सिंपल leaf है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कि what is the difference between simple and compound leaves. Compound leaf जो है बच्चों, उसके साथ कहानी ये है कि ये दो प्रकार के हो सकते हैं। Let me add some pages.
ओके, अब ये देखो कंपाउंड leaf जो है ना ऐसी नहीं होती। कंपाउंड leaf दो प्रकार की हो सकती है। अब कंपाउंड है, सिंपल है तो जीवन सिंपल है, किसी के टांग में अड़ाना नहीं है तो ऐसी चलेंगी। पर कंपाउंड leaf जो है वो दो प्रकार की हो सकती है, एक होती है पिन्नेटली कंपाउंड, ठीक है, और एक होती है पाल्मेटली, ठीक है। अब पिन्नेटली जो है ये कैसी होती है वो देखते हैं। आइए देखिए, नीम का पेड़ देखा है आप लोगों ने, ये जो आपको दिखाई दे रहा है this is the pinnately compound, ठीक है, मैं वापस से नहीं बना रही हूँ, this is pinnate, ठीक है। तो ये कैसा है, कंपाउंड leaf का पहला टाइप हम लोगों ने बात कर ली pinnate, this is the pinnate, मतलब सिंपल सिंपल ऐसे लीफलेट मिडरिब से जुड़े रहते हैं। Example is the neem, example is neem, ठीक है, दिस इज पिन्नेट। पर पाल्मेटली में आपको, पाल्मिटेट में आपको देखना है कैसा है, ठीक है। देखो पाल्मी, ठीक है, पाल्मिटेट, पाल्मिटेट कंपाउंड जैसे पाम होता है ना पांच उंगली वाला, वैसे ये भी है। देखो कैसा होता है इनमें, जैसे ये मान लीजिए हम लोगों ने स्टेम बना लिया, ठीक है, और ये हमने बना लिया पेटियोल, ठीक है, दिस इज पेटियोल। अब नॉर्मली पिन्नेटली में आपने क्या देखा था कि जो लीफलेट थे वो सारे मिडरिब से अरेंज होते हैं, अटैच होते हैं। इसमें क्या होता है कि लीफलेट जो होते हैं ना वो पाम की उंगलियों जैसे, एक ये हो गई उंगली, ठीक है, फिर एक ये हो गई उंगली, एक ये हो गई उंगली, ठीक है। तो आप क्या देख रहे हैं कि आपकी जो पूरी लीफलेट्स है ना, आपकी जो पूरी लीफलेट है वो किससे जुड़ी हुई है, वो किससे जुड़ी हुई है, डायरेक्टली पेटियोल से, ठीक है। तो पाम जैसा ही दिखाई देता है। थोड़े से मैं और पत्तियां इसमें आपको बना के दिखाती हूँ, देखो कैसे, एक ये हो गया, ठीक है, फिर दो ये हो गए, तीन, चार, ऐसा, ठीक है, इस तरीके से अरेंजमेंट होता है। तो यहां पर हम लिखेंगे पाल्मिटेट, पाल्मिटेट में क्या होता है कि leaflet, leaflet directly attached to the petiole, ठीक है। यहां पर हम क्या लिखेंगे पिन्नेट में, leaflet directly attached to, attached to the midrib. दोनों में अंतर आपको समझ में आ गया। पर इसका एग्जाम्पल आपके एनसीईआरटी में और बहुत सारी जगहों पर मैंने पढ़ा तो मुझे ये समझ में आया कि इसका एग्जाम्पल एक ही बहुत सारी जगहों पर लिखा है, सिल्क कॉटन। सिल्क कॉटन इसका एक एग्जाम्पल है, ठीक है, सिल्क कॉटन, ठीक है। तो जिस प्रकार से आपके हाथ में सिल्क आप रख सकते हैं, तो ये आपको कैसा दिखाई दे रहा है, पाम जैसा दिखाई दे रहा है ना, तो पाम के ऊपर सिल्क, इससे याद आप रखेंगे, पाम के ऊपर सिल्क। तो देखो मैंने आपको बहुत सारी चीजें देखो याद करने के तरीके भी बताए। देखो है, छोटी बहू बड़ी बहू बताया, छोटी बहू बड़ी बहू बताया, तो जो बड़ी बहू होगी वो हमेशा जाल फैला के रखेगी। बड़ी बहू कौन होगी? जो स्ट्रांग होगी, जो डाइकॉट है, और उसमें जाल फैला रहेगा तो रेटिकुलेट वेनेशन। जो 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 नई बहू रहेगी पैरेलल ही चलेगी, जैसा परिवार बोलेगा वैसा ही मैं करूंगी, पैरेलल। फिर मैंने आपको क्या बताया, एक एग्जाम्पल बताया नीम का, तो आप जानते हैं नीम तो बहुत कॉमन एग्जाम्पल है कि उसमें जो लीफलेट्स होते हैं कंपाउंड में, मैंने आपको एग्जाम्पल बताया leaf, नीम में तो आप ऐसा देखते ही हैं, इसमें मेरे को कुछ नया बताने की जरूरत नहीं है। उसमें आपने तो पिन्नेट में आपने क्या देखा, नीम। अब नीम, नीम जो है इसको कैसे याद रखेंगे, पिन पिन करना, इसको याद करना पिन पिन करना, ठीक है। अब नीम लगाकर पिन पिन करना, ऐसा याद रख सकते हैं आप, नीम लगाकर लगाकर पिन पिन करना, ठीक है। तो जैसे नीम लगा लेते हैं तो छोटे बच्चे पिन पिन करते हैं ना, रोते रहते हैं, तो याद रखना पिन्नेटली मतलब पिन पिन, तो नीम लगाकर पिन पिन करना मतलब neem is the example of pinnate, ठीक है। और पाम में सिल्क लेकर बहुत खुश होना, it is the example of palmitate. Palmitate का एग्जाम्पल है silk cotton, please always remember this. Done, इसकी थ्योरी पढ़ लें हम लोग। सिंपल leaf डन हो गया, ठीक है। कंपाउंड leaf, पिन्नेटली कंपाउंड और बाइपिन्नेट, बाइपिन्नेट को हम लोग पामिटेट भी कहते हैं, ठीक है। Okay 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 okay, एक सेकेंड, नहीं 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 नहीं, इसके दो होंगे, ध्यान से देखो, पिन्नेट और पाल्मिटेट, ठीक है, पामिटेट, ठीक है, ये दो एग्जाम्पल, ठीक है, उसको काट दिया मैंने। Leaf blade is completely broken down into the distinct leaflet is compound called compound leaves, ठीक है। सिंपल leaf आप समझ गए थे कि आप क्या देख रहे हैं, leaf जो है पूरी मिडरिब से जुड़ी हुई है, पर ये सब leaf नहीं है, ये है लीफलेट और ये पूरी एक leaf है, ठीक है, ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आपको। दो प्रकार के हैं, पामिटेट और पिन्नेट, ठीक है। अब पिन्नेट जो होते हैं जिसमें आप देख रहे हैं, पिन्नेट आप क्या देख रहे हैं कि सारी जो लीफलेट है वो कॉमन एक्सेस मिडरिब से जुड़ी हुई है। एग्जाम्पल इज नीम, पढ़ा दिया मैंने। पिन्नेट जो होते हैं वो बहुत सारे टाइप के हो सकते हैं, हालांकि आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ, पर आप जान लो। अगर आपकी मिडरिब से सिर्फ एक लीफलेट जुड़ा हुआ है, ठीक है, वन पेयर लीफलेट जुड़ा हुआ है, ठीक है, मिडरिब नहीं कहते, अब इसको क्या कहते हैं, रैकिस। कंपाउंड में मिडरिब को क्या कहते हैं, रैकिस, ठीक है। Unipinnate, midrib of leaf directly bears a leaflet and now called as rachis. It is called as paripinnate when the terminal leaflet is absent. Terminal leaflet का मतलब क्या समझे, टर्मिनल लीफलेट का मतलब समझे कि ये जो लीफलेट है आपका एब्सेंट रहेगा, ठीक है। और लीफलेट जो होते हैं सेवन इन नंबर रहते हैं, ठीक है। ओके, एग्जाम्पल इज इमली, कैसिस, ठीक है, आपको दिखाई देगा इसमें लीफलेट, आप देख लो एक लीफलेट में सेवन आपको दिखाई देंगे, ठीक है। Okay, unipinnate, unipinnate, imparipinnate when the terminal leaflet is present. Unipinnate का दूसरा एग्जांपल है कि अगर टर्मिनल लीफलेट प्रेजेंट हो, देखो इमली में क्या रहता है, एक लीफलेट, दो लीफलेट, तीन, छह हो गए और ऐसा होता है, ठीक। तो सात leaf दिखी, ये हो गया यूनिपिन्नेट। और यूनिपिन्नेट में ही एक होता है imparipinnate, when the terminal leaflet is present, तो कितने हो जाते हैं, आठ। देखो छह हो गए और ये हो गया आठ, ठीक है। दोनों में अंतर समझ में आया आपको कि आप देख रहे हो कि paripinnate, this is the paripinnate, ये क्या है आपका पेरीपिन्नेट, ये इमली में पाया जाता है, ठीक है। पेरीपिन्नेट याद नहीं होगा कोई टेंशन नहीं है। और ये है इम्प्रीपिन्नेट जिसमें टर्मिनल लीफलेट पाया जाता है, imparipinnate, this is paripinnate and this is imparipinnate, ठीक है। याद नहीं हो तो कोई टेंशन नहीं है। रोज और नीम, ठीक है, नीम में ऐसा होता है, इमली में ऐसा होता है। आगे बढ़ते हैं, पिन्नेटमी में दूसरा होता है बाई पिन्नेट। बाई पिन्नेट कैसा होता है, मिडरिब प्रोड्यूसेस सेकेंडरी एक्सिस और ब्रांचेस विच बियर लीफलेट, ठीक है। अब मिडरिब की दो ब्रांच हो जाए, ये देखो मिडरिब की क्या हो जाए, दो ब्रांच हो जाए, ये देखो, तो यहां से भी लीफलेट निकलना शुरू हो जाए ऐसे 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 ऐसे, और यहां से भी लीफलेट निकलना शुरू हो जाए, दिस इज द बाइपिन्नेट। पर ये सारे पिन्नेट ही हैं, पिन्नेट मतलब मिडरिब से डायरेक्टली जुड़े हुए हो आप, ठीक है। एग्जाम्पल इज माइमोसा, ठीक है। इम्प्रीपिन्नेट, ठीक है, क्या क्या पढ़ा दिया मैंने, इम्प्रीपिन्नेट पढ़ा दिया, फिर पेरीपिन्नेट पढ़ा दिया। पेरीपिन्नेट में सेवन होंगे, ऊपर का जो पेयर है वो गायब रहेगा, वो एक रहेगा, सेवन हो गया। इम्प्रीपिन्नेट में पेयर के फॉर्म में रहेंगे, मतलब आठ रहेंगे। बाईपिन्नेट में आपने पढ़ा कि मिडरिब के दो ब्रांच हो जाते हैं और दोनों ब्रांचेस में लीफलेट जुड़ी होती है। दूसरा ट्राईपिन्नेट, ट्राईपिन्नेट में क्या होता है कि हर मिडरिब से जो लीफलेट निकलते हैं वो कितने कितने के ग्रुप होते हैं, तीन तीन के, टर्शरी एक्सिस निकल जाता है। आप देखो टर्शरी एक्सिस निकल जाता है, एक निकला, दो निकला, टर्शरी एक्सिस निकल जाते हैं, मतलब तीन ब्रांचेस निकलते हैं। ये आपको याद नहीं करना है, मोरिंगा, ठीक है। तो बाई पिन्नेट में दो एक्सिस, ट्राई पिन्नेट में तीन एक्सिस, यूनिपिन्नेट में एक ही एक्सिस रहेगा, पर वो दो टाइप के हैं, या तो आठ लीव्स रहेंगी या तो सात लीव्स रहेंगी, ठीक है। उसके बाद पिन्नेटली कंपाउंड leaf में D compound, rachis divided repeatedly without any fixed pattern. तो रैकिस जो है वो बहुत सारी आ, उसमें डिवाइड हो जा रहा है। बाई यूनिपिन्नेट में तो कितने में था, एक में, बाई पिन्नेट में दो, ट्राई पिन्नेट में तीन, ठीक है। पर डी कंपाउंड में कितने भी हो सकते हैं, देखो कितने भी दिख रहे हैं रैकिस, एक दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे कैरेट में। और parthenium, parthenium is a weed, ठीक है, डन। तो कितना सही बताया, देखो पिन्नेटली में कितने कितने बता दिया इसने, पिन्नेटली में इसने यूनिपिन्नेट बताया, ठीक है, ठीक है, यूनिपिन्नेट बताया, फिर बाई पिन्नेट बताया, बाई पिन्नेट बताया, फिर ट्राई पिन्नेट बताया, ठीक है, फिर फिर मैंने आपको बताया डी कंपाउंड, ठीक है।
ओके, यूनिपिन्नेट का एग्जाम्पल आपने नीम पढ़ा, टैमरिड पढ़ा। टैमरिड में कितनी होती है? सात पत्तियां, जिसमें ऊपर वाला जो टर्मिनल पेयर रहता है वो गायब रहता है। नीम में एक और आपने पढ़ा है इम्प्रीपिन्नेट, जिसमें नीम पढ़ा है इम्प्रीपिन्नेट जो कि यूनिपिन्नेट का एग्जाम्पल है, जिसमें एक एक लीफलेट के ग्रुप रहते हैं। बाईपिन्नेट में दो दो लीफलेट के ग्रुप रहते हैं। ट्राईपिन्नेट में तीन तीन लीफलेट के ग्रुप रहते हैं, जैसे माइमोसा, नहीं नहीं बाईपिन्नेट का एग्जाम्पल है माइमोसा। ट्राईपिन्नेट का एग्जाम्पल क्या था यार, मैं भूल गई। हाँ, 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 ट्राईपिन्नेट का एग्जाम्पल कहाँ गया? हाँ, बाईपिन्नेट का ओ मोरिंगा, ठीक है। और डी कंपाउंड का है कैरेट और अपना पार्थीनियम। उसके बाद पामेटली कंपाउंड में आपने क्या देखा, पाम जैसा रहता है, देखो पाम जैसा one two three four five, palm जैसा देख लो, डायरेक्टली आप पेटियोल से जुड़े हुए रहते हैं। द पामेटली कंपाउंड जो होते हैं, leaflet are attached common point और the tip of the petiole. The tip of the petiole bears all the leaflet in the form of bunch of the cluster called as silk cotton. ठीक है, अब मैं आपको यहाँ पर एक कॉमन सा एक फ्लो चार्ट बना देती हूँ जिससे आप भूले नहीं कभी। ठीक है, टाइप्स ऑफ लीव्स, ठीक है, अगर वो आपको टाइप्स याद नहीं रहे तो वो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, पिन्नेट, ठीक है, and palmitate, O, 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 pinnate and palmitate. ठीक है, पिन्नेट में आपने क्या पढ़ा, यूनिपिन्नेट। यूनिपिन्नेट के सब ब्रांच याद मत रखो, ठीक है। यूनिपिन्नेट, इसका एग्जाम्पल आप याद रख लो नीम, और याद रखो टैमरिंड, ठीक है, ये याद रहेगा आप लोगों को। बाईपिन्नेट जिसमें आपका जो रैकिस है वो दो ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है। बाईपिन्नेट का example is a Mimosa pudica, छुई मुई कहते हैं इसको, छुई मुई लिख देती हूं मैं, ठीक है। ट्राईपिन्नेट, ट्राईपिन्नेट इसको आपको याद नहीं करना है पर ठीक है, तीन ब्रांचेस रैकिस हो जाती है। एग्जाम्पल इज मोरिंगा, मोरिंगा, ठीक है। एंड डी कंपाउंड जिसमें रैकिस को पता ही नहीं कितने में डिवाइड होना, कितने में भी कहीं भी डिवाइड हो रहा है, डी कंपाउंड, ठीक है। एग्जाम्पल इज व्हाट, कैरेट, ठीक है, ओके। और पामिटेट का एग्जाम्पल क्या है बच्चों, सिल्क कॉटन, ठीक है। क्लियर हो गई इतनी बात, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। We have done with the type of leaves, we have done with the type of leaves. अब हम बात कर रहे हैं किसकी, तो हमने क्या क्या कंप्लीट कर लिया है देखते हैं हम लोग। आ, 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 ला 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 ला, कितना सारा पढ़ा दिया मैंने बच्चों को। तुम लोग ये सब बनाते हो कि नहीं बनाते हो? बहुत जरूरी चीज बता रही हूँ, है जो नहीं बनाओगे तो फिर देख लेना। So we have done this, we have done this, we have done this.
अब हम लोग बात कर रहे हैं बच्चों फैलोटेक्सी की, ठीक है। So let's start with the phyllotaxy. What is it? ठीक है, अब देखो, हालांकि मैंने पामेटली कंपाउंड के बात किए हैं, जैसे पामेटली कंपाउंड में सिल्क कॉटन में आपने पांच देखे थे, वैसे ही पेटियोल से दो लीव्स भी जुड़ी हो सकती हैं, जिसे कहते हैं डाइफोलिएट, एग्जाम्पल is बिग्नोनिया। हो सकता है पेटियोल से एक ही leaf जुड़ी हो, जिसे यूनिफोलिएट कहते हैं सिट्रस, ठीक है। तो ये जरूरी नहीं है कि पालमेटली कंपाउंड में हमेशा पांच पत्ती वाला ही रहेगा। पालमेटली कंपाउंड का मतलब ये होता है कि जो आपकी leaf है वो रैकिस से न जुड़ी होकर डायरेक्टली पेटियोल से जुड़ी हुई हो, जैसे सिट्रस हो, जैसे बाइफोलिएट में बिग्नोनिया, ठीक है, ओके, ये हो गया डन। ट्राइफोलिएट में ट्राइफोलियम, क्वाड्रीफोलिएट में मार्सिलिया एंड पेरिस, मल्टीफोलिएट में बॉम्बेक्स। तो कुल मिला के बात यह है कि आप सिल्क कॉटन याद रखो क्योंकि एनसीईआरटी में दिया हुआ है, पर अगर आप चाहें तो आपको ये थोड़ा सा देख लेना स्लाइड में कि जरूरी नहीं कि हमेशा पांच पत्ती जुड़ी रहे, एक पत्ती तो सिट्रस, दो पत्ती तो बिग्नोनिया, तीन पत्ती अगर जुड़ी हुई हैं तो ट्राइफोलियम, चार पत्ती जुड़ी हैं तो मार्सिलिया पढ़ाया भी है मैंने आपको, पांच पत्ती जुड़ी हुई हैं तो बॉम्बेक्स मोरी, बॉम्बेक्स मोरी, बॉम्बेक्स जो है, Bombyx this is the silk cotton, ये है आपका सिल्क कॉटन, डन। बॉम्बेक्स को ही हम सिल्क कॉटन कहते हैं, पांच पत्तियां जुड़ी हुई हुए। नाउ बच्चों अब हम बात कर रहे हैं फैलोटेक्सी की। चलो अब हम बात करते हैं फैलोटेक्सी, ठीक है। जैसा कि अगर आपको पता होगा कि अगला जो पार्ट हम लोगों को शुरू करना है वो फैलोटेक्सी ही है। मैं जल्दी जल्दी से आप लोगों को स्लाइड में लेके चलती हूँ जो मेरे को बतानी थी कि हम लोगों ने कौन कौन से पार्ट डन कर लिए हैं और कौन कौन से बाकी हैं अपने, है ना। फैलोटेक्सी शुरू कर रहे हैं, अरे यार, okay. So we have done the structure of leaf, we have done the venation of leaf, we have done the type of leaf. Now अब हम बात कर रहे हैं फैलोटेक्सी के बारे में। नाउ हमारे मन में एक क्वेश्चन होता है कि ये फैलोटेक्सी है क्या। देखो फैलोटेक्सी का मतलब होता है, देखो वेनेशन में हमने क्या पढ़ा, the arrangement of vein which is present into the leaf और लेमिना, ठीक है। यहाँ फैलोटेक्सी में हम बात करेंगे the arrangement of leaf into the stem, ठीक है। हम लोग किसकी किसकी बात कर रहे हैं, ध्यान से देखते जाना है ना। हम बात कर रहे हैं फैलोटेक्सी। आ जाओ बच्चों, देखते शुरू करते हैं। What is the phyllotaxy? Phyllotaxy, ठीक है, phyllotaxy is the arrangement of leaf, arrangement of leaf, leaf into the stem. Done. तो स्टेम में leaf का क्या अरेंजमेंट है, that is called as phyllotaxy, ठीक है। अब leaf के अलग अलग प्रकार के अरेंजमेंट हो सकते हैं, जैसे कि हमको पढ़ना है तीन प्रकार का अरेंजमेंट। मैं यही तीनों एक्सप्लेन करूंगी तो सब लोग ध्यान से देखेंगे, ठीक है। पहला अरेंजमेंट हम पढ़ रहे हैं, पहला अरेंजमेंट हम पढ़ रहे हैं ऑपोजिट, ठीक है, और फिर हम पढ़ेंगे ऑल्टरनेट, ऑल्टरनेट, और फिर हम पढ़ेंगे वर्ल्ड, ठीक है, वर्ल्ड। ओ, ओ, ओ। ये क्या क्या है अब ध्यान से सब लोग देखते जाएँगे मेरी बात। अगर, अगर leaf में सपोज that ये leaf है मेरी, तो ऑपोजिट, ऑपोजिट का मतलब कैसा होता है कि एक leaf इधर होगी तो दूसरी leaf इधर होगी, एक leaf इधर होगी तो दूसरी leaf इधर होगी, ठीक है, एक leaf इधर होगी तो दूसरी, ये तो ठीक है, दूसरी leaf इधर होगी, एक leaf इधर तो दूसरी leaf इधर, ठीक है, ऐसे ही एक leaf इधर तो दूसरी leaf इधर। This is the opposite arrangement, मतलब एक leaf इधर दूसरी leaf इधर, ठीक है, इस तरीके से। ओके, ऑल्टरनेट का, का मतलब क्या समझा आपने कि आपका ये मिडरिब है, ठीक है, ओके। और ऑल्टरनेट का मतलब क्या समझा कि एक leaf आपकी अगर इधर है तो दूसरी leaf इधर होगी, ठीक है, एक leaf अगर आपकी इधर है तो दूसरी leaf आपकी इधर होगी, एक leaf अगर आपकी इधर है तो दूसरी leaf आपकी इधर होगी, ऑल्टरनेटिवली अरेंज है। वर्ल्ड का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझना, ठीक है। वर्ल्ड का मतलब क्या होता है, ये आपके मिडरिब है, ठीक है, तो वर्ल्ड का मतलब ये है कि आपकी जो लीव्स होंगी ना वो इस तरीके से होंगी, एक, ठीक, दो, ऐसा नहीं, ऐसे एक, दो, तीन, चार, ऐसा, मतलब ऐसा लगेगा कि पूरा फूल है। अभी आपको एक एक करके पढ़ा भी रही हूं मैं इनके बारे में, लाइक that only, ठीक। अब आप ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। देखो ऑपोजिट जो है इसमें आप क्या देखते हो कि आपकी leaf ऐसे ऐसे एक के बाद एक के बाद मतलब अरेंज है, अपोजिट एक दूसरे के किनारे किनारे पे है। ऑपोजिट का एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ, देखो, ठीक। ऑपोजिट का एग्जाम्पल क्या है, काला गोबर, ठीक है। ऑपोजिट का एग्जाम्पल है काला गोबर। अरे यार मैम ये क्या बता रही हो अब आप। एनसीईआरटी में ऑपोजिट के दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं। काला का मतलब है, ध्यान से देखो, काला का मतलब है कैलाट्रोपिस, ठीक है, कैलोट्रोपिस, स्पेलिंग देख लेना, कैलोट्रोपिस। और गोबर का मतलब है गुआवा, ठीक है। देखो कैलोट्रोपिस, कैलोट्रोपिस को हम लोग मिल्क वीड भी कहते हैं, कैलोट्रोपिस को we also called as milk weed, ठीक है। देखो क्या होता है, अम, बहुत ही कॉमन सा ये एक वीड है, इतने इतने से पेड़ होते हैं इसके, बड़ी बड़ी पत्तियां होती हैं, ठीक है, इसके पर्पल कलर के फ्लावर होते हैं, और जब हम इसको तोड़ते हैं तो <clears throat> ऐसे वाइट कलर का दूध सा निकलता है, तो ये एक वीड होती है, इसको गाय भैंस भी नहीं खाते, बड़ा ही खतरनाक, मतलब हम लोग सोचते हैं, हम लोग इसको सोचते हैं कि अरे अरे दूध निकलता है, कहीं हमारी स्किन में रैश इन्फेक्शन ना हो जाए, तो एक टाइप का वीड है, ठीक है। गुआवा आप जानते हैं, तो काला गोबर से याद रखना है आपको कि ऑपोजिट का एग्जाम्पल है काला गोबर, ठीक है, कैलोट्रोपिस और गुआवा, गोबर से याद रखना गुआवा, ठीक है। चलो ऑल्टरनेट, ठीक है, ऑल्टरनेट के लिए मैंने एक अलग स्कीम बनाई है, वो आप देखिए, थोड़ा मजा आएगा आपको देख के। ऑल्टरनेट अरेंजमेंट के लिए क्या बनाया है मैंने वो देखिए। ओके, ये एक leaf रखी है, ये दूसरी leaf रखी है, ये तीसरी leaf रखी है, ये चौथी leaf रखी है, ठीक है। अब ये पौधा चाइना में लगा हुआ है, ठीक है, और यहां पर क्या है, सनलाइट आ रही है, यहां पर क्या आ रही है, सनलाइट आ रही है, ठीक है, सनलाइट, ठीक है। अब सनलाइट से बचने के लिए इस leaf पर कुछ चाइनीज लोग बैठे हुए हैं, वो ऑल्टरनेटिवली बैठे हुए हैं क्योंकि उनको ऑल्टर, उनको ये लग रहा है कि ऑल्टरनेटिव बैठेंगे, leaf के ऊपर ऊपर बैठेंगे तो हमको डायरेक्ट धूप नहीं लगेगी। क्या समझा आपने कि मेरे पास एक पौधा है, उसमें चाइनीज लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, उनको ये लग रहा है और सनलाइट पड़ रही है इस पौधे पे, ठीक है, और ये क्या कर रहे हैं बच्चों, और ये तेल लगा रहे हैं, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं, तेल लगा रहे हैं, ठीक है, कौन सा तेल लगा रहे हैं, मस्टर्ड ऑयल लगा रहे हैं। तो इनने क्या सो, सोचा, ध्यान समझना, बड़ी अच्छी कहानी है ये। क्या है कि इस पौधे पर बहुत ज्यादा धूप पड़ रही है, अब ये सोच रहे हैं, ये लोग क्या कर रहे हैं, धूप बढ़िया ले रहे हैं और मस्टर्ड ऑयल लगा रहे हैं, पर इन्होंने सोचा कि अगर मैं ऑल्टरनेट बैठ जाऊंगा चाइनीज लोग तो मुझे धूप ज्यादा नहीं लगेगी, ठीक है। तो सन से इनको क्या मिल रही है, सनलाइट, बचाने के लिए ऑल्टरनेट मैनर पे बैठकर क्या लगा रहे हैं, सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल। तो ऑल्टरनेट का example is very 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 simple. Chinese people बैठा हुआ है तो चाइना रोज इसका सबसे पहला एग्जाम्पल है। किस मैनर पे बैठा हुआ है, अल्टरनेट मैनर पे बैठा हुआ है। क्यों अल्टरनेट बैठा हुआ है, क्योंकि इसको सन से बचना है, तो सनफ्लावर इसका दूसरा एग्जाम्पल है। और धूप में बैठ के वो लगा क्या रहा है, तेल, किसका, मस्टर्ड का। तो तीसरा एग्जाम्पल समझे। बायोलॉजी एक बहुत ही आसान सब्जेक्ट है। लोगों को ये लगता है कि बायो एक बहुत ही तगड़ा सब्जेक्ट है, बहुत ही कठिन है, जीवन में कभी बनेगा ही नहीं। बायो पूरी स्टोरी है, आपको बस स्टोरी गुथना आना चाहिए। कितना अच्छा बताया मैंने, चाइनीज लोग हैं, ऑल्टरनेटिवली leaf में बैठे हुए हैं, ठीक है, तो ऑल्टरनेट पैटर्न पे बैठे रहते हैं। क्यों बैठते हैं, क्योंकि उनको सन से बचना है। तो सनफ्लावर इसका दूसरा एग्जाम्पल हो गया। सन किस कलर का होता है, येलो कलर का, तो सनफ्लावर भी किस कलर का होता है, येलो कलर का होता है, इसीलिए इसका नाम सनफ्लावर है। और क्या लगा रहे हैं, तेल, कौन सा, मस्टर्ड का, तो मस्टर्ड इसका तीसरा एग्जाम्पल है। बहुत आसान, बहुत आसान, मतलब ईजीएस्ट थिंग होती है बायोलॉजी में। मुझे ऐसा लगता है कि मतलब क्या बोलूं मैं, मतलब बायोलॉजी एक स्टोरी है यार। uh, तुम ना जब पूरे लेक्चर मेरे देख लोगे, अभी कुछ लेक्चर मैं रीशूट भी करूंगी, जब तुम पूरे लेक्चर मेरे देख लोगे तो ऐसा लगेगा कि बायोलॉजी से आसान तो कुछ है ही नहीं, इट इज जस्ट हलवा हलवा। फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ो, बायो को तो मेरे ऊपर छोड़ो। तीसरा मैं एग्जाम्पल बताती हूँ आपको वर्ल्ड का, ठीक है। पहले इसकी थ्योरी पढ़ लेते हैं अपन, फैलोटेक्सी की। The pattern in which leaves are arranged on the stem and its branches called as phyllotaxy. हमें इसमें यह पढ़ना होता है कि leaf का अरेंजमेंट स्टेम पे कैसा है और उनकी ब्रांचेस पे कैसा है। Leaves are arrange in leaves are arranged in a way so that all of them get proper sunlight, ठीक है। ऑल्टरनेट क्यों है, क्यों ऑल्टरनेट मैनर पे क्यों है? देखो सबसे कॉमन टाइप का, देखो ठीक है, तो सबसे कॉमन टाइप का ऑल्टरनेट वाला ही रहता है, सबसे कॉमन टाइप का, ठीक है। तीन टाइप के होते हैं, ऑल्टरनेट, ऑपोजिट, वर्ल्ड, ठीक है। सबसे कॉमन टाइप का ऑल्टरनेट ही होता है और सबसे ज्यादा मैक्सिमम सनलाइट ऑल्टरनेट को ही मिलती है, ऑल्टरनेट, ठीक है। ऑल्टरनेट में leaf is present at each node of an alternate fashion, ठीक है। China rose, mustard, sunflower, story बता दी मैंने आपको, चाइना रोज, सनफ्लावर, ओके। उसके बाद ऑपोजिट में क्या हुआ, ऑपोजिट का आपने क्या एग्जाम्पल पढ़ा है, काला गोबर, गुआवा एंड कैलोट्रोपिस। एनसीईआरटी, एनसीईआरटी पढ़ो, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। So a pair of leaf arises each node of an opposite side. Alternate सबसे कॉमन टाइप का होता है और ये ठीक ठीक होता है, वर्ल्ड तो बहुत ही कम होता है, ठीक है। नाउ अब मैं बात कर रही हूँ वर्ल्ड की, ध्यान से देखना है, ध्यान से देखना। ये देखो, दिख रहा है आपको, दिख रहा है आपको मैडम, ये तो हमें पामिटेट वाला वो दिख रहा है अरेंजमेंट leaf का, टाइप ऑफ leaf में पामिटेट दिख रही है ये, है ना बेटा। ये इन ये लीफलेट नहीं है, है ना। हम लोगों ने पामिटेट में क्या पढ़ा था, हाँ हम लोगों ने पामिटेट में ये पढ़ा था कि जो पेटियोल था उसी से बहुत सारी leaf निकल रही थी, ठीक है। सो ये पामिटेट अरेंजमेंट था। पर यहाँ पर वर्ल्ड का मतलब क्या होता है, वर्ल्ड का मतलब ये होता है कि आप, आप एक नोड से उपस्थित हो रहे हो, आप एक नोड से निकल रहे हो, पर आपको पता होना चाहिए, हम कैसे माने कि ये एक इंडिविजुअल leaf है बच्चों, हमको ऐसे मानना पड़ेगा कि हर leaf के पास एक बर्ड है। कौन सी बर्ड है? ऑक्सिलरी बर्ड। समझ में आ गई बात? हम लोगों ने वहां पर उसे एक इंडिविजुअल leaf क्यों नहीं माना था? क्योंकि बर्ड यहाँ पर है, इन सब के पास बर्ड नहीं है, ऑक्सिलरी बर्ड नहीं है। वर्ल्ड में हम leaf क्यों मान रहे हैं? क्योंकि हर के पास अपना एक ऑक्सिलरी बर्ड है और हर जो leaf होती है वो नोड से ऑक्सिलरी बर्ड के थ्रू जुड़ी हुई है या वहां पर उसके कोनों पर ऑक्सिलरी बर्ड है। So we have to take these individual leaf, not a group of leaf like the palmitate, ठीक है। सो, इसका एग्जाम्पल है अल्स्टोनिया, ठीक है। तो वर्ल्ड, वर्ल्ड मतलब राउंड, वर्ल्ड का मतलब क्या देख रहे हो आप, राउंड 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 ऐसा अरेंजमेंट है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इसको कैसे याद रख सकती हूँ मैं, इसको मैं कैसे याद रख सकती हूँ, घुमा घुमा कर पत्थर मारना, ठीक है। अरे यार वर्ल्ड का मतलब क्या है, घू घू कैसे लिखते हैं यार, घुमा घुमा कर पत्थर मारना, इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं। तो घुमा घुमा का मतलब वर्ल्ड, पत्थर का मतलब स्टोन, तो अल्स्टोनिया इसका एग्जाम्पल है। क्या एग्जाम्पल है भैया, अल्स्टोनिया। तो आपको ये समझ में आ गया कि ये अरेंजमेंट ऑफ leaf है, but it is not like that your बच्चों वो, पामिटेड, क्योंकि पामिटेड में क्या था कि सबके पास इंडिविजुअल ऑक्सिलरी बर्ड नहीं थी, यहाँ पर हर leaf के पास अपनी ऑक्सिलरी बर्ड है। समझ में आई बात? तो इसे हम एक इंडिविजुअल leaf कंसिडर करेंगे। वहां पर एंड पर, पेटियोल एंड पर ऑक्सिलरी बर्ड था, ना कि हर leaf के पास। तो वो लीफलेट कहलाएंगे, उनके पत्ती लाइक स्ट्रक्चर, इनकी पत्ती like structure is a true leaf, ठीक है। सो ये समझ गए कि we have three type of arrangement. Opposite का एग्जाम्पल काला गोबर, कैलोट्रोपिस एंड गुआवा, उसके बाद ऑल्टरनेट का चाइना रोज, ठीक है, और मस्टर्ड का ऑयल लगा रहे हैं तो मस्टर्ड, और सन की उपस्थिति में लगा रहे हैं तो सनफ्लावर। इसका है घुमा घुमा कर पत्थर मारना, मतलब अल्स्टोनिया, ठीक है। So I think we have done with this. देखो एक सबके पास जो है ऑक्सिलरी बर्ड है और एक इंडिविजुअल leaf है सारी, ठीक है। नाउ बच्चों अब क्या शुरू करना है हमको, now we are going to start with the modification of leaf, ठीक है। Now we are going to start with the modification of leaf. चलिए शुरू कर देते हैं। ये देखो पिक्चर प्लांट दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है आपको? चलो भैया मेरे आ जाओ मेरे लाल, मॉडिफिकेशन ऑफ leaf अपन शुरू करने वाले हैं। चलिए देखते हैं मॉडिफिकेशन ऑफ leaf. ठीक है, मॉडिफिकेशन ऑफ leaf में हमको अलग-अलग तरीके से मॉडिफाई, मॉडिफिकेशन पढ़ना है। जैसे कि हम मॉडिफिकेशन ऑफ leaf में सबसे पहले पढ़ेंगे leaf tendril, ठीक है, leaf tendril, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे leaf स्पाइन, ठीक है, ओके। सो leaf tendril पढ़ेंगे, leaf स्पाइन पढ़ेंगे, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे किलर लीव्स के बारे में। इतनी बातें अभी तक आपको क्लियर हो गई। आओ थोड़ा थ्योरी पढ़ लेते हैं इसकी। सो मॉडिफिकेशन में पिक्चर दिख रहा है आपको, ओके। सो मॉडिफिकेशन में leaf tendril, leaf स्पाइन, आ, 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 एक जो मैं भूल रही थी वही मेरे को देखना था। आ, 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 सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है।
Leaf storage, leaf storage, ठीक है। सो हम अलग-अलग प्रकार के मॉडिफिकेशंस पढ़ने वाले हैं। सो, सबसे पहले क्या पढ़ेंगे? स्टोरेज, ठीक है। अच्छा, what is the leaf modification? क्या होता है leaf मॉडिफिकेशन? कि, कि मतलब कि, जैसे मैंने कैसे माना कि वो leaf स्टोर कर रही है, कैसे माना कि leaf टेंड्रल में कन्वर्ट हो गई, स्पाइन में कन्वर्ट हो गई। ध्यान से सुनना। कभी-कभी ऐसा होता है मेरे प्यारे बच्चों कि leaf फोटोसिंथेसिस करने के अलावा, ध्यान समझेंगे, कभी-कभी ऐसा होता है कि leaf फोटोसिंथेसिस करने के अलावा कोई और काम करने, करने लगे, मतलब कि, अ, leaf मॉडि-, अ, ऐसी मॉडिफाई हो जाए कि वो अपना मेन फंक्शन ही ना करे, वो कोई और फंक्शन करने लगे। Then this is called as modification of leaf. Getting my point what I am saying? If leaf is deviated from their main function and start doing any other function, this is called as modification of leaf. Leaf क्या क्या कर सकती है? Leaf tendril में कन्वर्ट हो सकती है, leaf स्पाइन में कन्वर्ट हो सकती है, leaf, अ, अ, स्टोरेज कर सकती है, leaf किसी चीज को मार सकती है। तो अलग-अलग प्रकार के मॉडिफिकेशन है, ठीक है। अब सबसे पहले मैं पढ़ूँगी मॉडिफिकेशन ऑफ leaf में number one is the storage. Leaf का जो फंक्शन है कि वो स्टोरेज भी कर सकती है। देखिए, जब मैंने आपको स्टेम का मॉडिफिकेशन पढ़ाया था तो मैंने आपको उसमें अनियन एक एग्जाम्पल पढ़ाया था। देखिए, अनियन में जो आप नीचे इस कलर का देखते हैं, this is the modified stem, जिससे एडवेंटिशियस रूट इस तरीके की निकली होती है, क्योंकि एडवेंटिशियस रूट तो कहीं से भी निकल सकती है। अब अगर प्याज का मैं डायग्राम देखूँ तो प्याज मुझे ऐसा दिखाई देता है, ठीक है, हमेशा, ठीक है, it is प्याज। थोड़ा मॉडिफाइड स्टेम और बड़ा बना लेती हूँ, ठीक है, ये इसका मॉडिफाइड स्टेम है, ठीक है, जिसे एडवेंटिशियस रूट बाहर आ रही है। आप प्याज में ध्यान समझना, प्याज में जो ड्राई ड्राई आपको बाहर लाल कलर का दिखता है इसे कहते हैं ट्यूनिक, ठीक है। पर अगर मैं प्याज को देखूँ ऐसा तो इसमें पिंक कलर से बनाती हूँ, तो प्याज में आपको ऐसी ऐसी क्या दिखाई देती हैं, लाइंस, ठीक है, ये लाइट पिंक कलर की आपको ऐसे लाइंस दिखाई देती हैं, ठीक है। और आपको वो दिखती भी वैसी हैं यार, आपको दिखती भी वही वैसी हैं। तो ये क्या है, प्याज की फ्लेशी लीव्स हैं, प्याज की फ्लेशी लीव्स हैं जो कि एडिबल होती हैं। ऐसा ही एग्जाम्पल है आपका, अ, एग्जाम्पल गार्लिक, ठीक है, ये मैंने आपको स्टेम में भी पढ़ाया था। तो, तो आपका जो <clears throat> गार्लिक एंड अनियन है ये स्टेम मॉडिफिकेशन में भी आते हैं, ठीक है, एडवेंटिशियस रूट में हम लोग इनका एग्जाम्पल पढ़ते हैं। तो ये जो रेड कलर का आपको दिखाई दे रहा है, this is the flat and compressed stem, जिससे एडवेंटिशियस रूट बाहर आ रही हैं और उसके ऊपर बहुत सारी कंसेंट्रिक रिम्स, रिंग्स में फ्लैशी लीव्स लगी हुई हैं जिसे हम खाते हैं, ठीक है। अब लहसुन में क्या होता है कि यहाँ पर क्या होता है, लीव्स एक के ऊपर रिंग्स में होती हैं, जबकि गार्लिक में क्या होता है कि रिंग और एक इंडिविजुअल ट्यूनिक होता है, एक लाल छिलका एक अलग ही कवर होता है, जबकि गार्लिक में क्या होता है कि लीव्स जो होती हैं वो अलग-अलग होती हैं और सबके में एक इंडिविजुअल ट्यूनिक होता है, पर वो भी लीव्स ही हैं जो आप खाते हो, ठीक है। सो स्टोरेज समझ में आ गया, example is the onion and garlic. आइए इसकी थ्योरी देख लेते हैं क्या है। Okay, fleshy leaf store food, onion and garlic, देख लीजिए आप। तो ये जो रेड रेड आपको दिख रहा है ना, ये ट्यूनिक है और इसके अंदर जो फ्लैशी लीव्स होती है इसको अपन खाते हैं, ठीक है। चलो भैया अब अपन पढ़ते हैं leaf tendril. आइए नाउ अब हम पढ़ते हैं leaf tendril. So let's start with the leaf tendril, ठीक है। चलिए अब यहां पर मैं दो चीजें बनाऊंगी, ठीक है, ध्यान से समझना मेरी बात को जो मैं बोल रही हूँ, ठीक है ना, ध्यान से समझना क्योंकि यहाँ पर एक मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आपको इंट्रोड्यूस करूंगी। ये एक स्टेम है, ये दूसरा स्टेम है, ठीक है। ये एक leaf लगी हुई है, ठीक है, ये दूसरी leaf लगी हुई है। अब ऐसा क्यों बनाया है वो मैं आपको बताती हूँ, हालांकि मैंने शायद वहां पे भी समझाया था आपको। देखिए ये है leaf tendril, ठीक है, यहां पर मैं आपको बताऊंगी leaf tendril, ठीक है, और यहां पर मैं आपको बताऊंगी स्टेम टेंड्रिल, स्टेम टेंड्रिल, ठीक। अब यहां मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने वाली हूं। अब आपको भी पता है मेरे बच्चों कि यहाँ पर होती है ऑक्सिलरी, एक्सिलरी बर्ड, ठीक है, यहाँ पर क्या होती है, ऑक्सिलरी बर्ड, ऑक्सिलरी बर्ड, ठीक है, ध्यान से, बिल्कुल ध्यान समझिएगा, ठीक। अब कभी-कभी ये ऑक्सिलरी बर्ड जो होती है ये मॉडिफाई हो जाती है, मॉडिफाई हो जाती है किसमें, टेंड्रिल्स में। किसमें मॉडिफाई हो गई बच्चों मेरे, टेंड्रिल में। तो ये ऑक्सिलरी बर्ड जो है ये टेंड्रिल बनाने लगती है। पर अब आपको मेरी बात और ध्यान से समझनी है कि अब इस ऑक्सिलरी बर्ड से हम ब्रांच भी तो बनाते हैं, इस ऑक्सिलरी बर्ड से हम दो चीजें बनाते हैं ना, ब्रांच भी बनाते हैं और फ्लावर भी बनाते हैं। तो इसका मतलब ये कि ऑक्सिलरी बर्ड जो है जिससे अगर हम ब्रांच बनाते हैं तो अगर वो मॉडिफाई हो जाए और अगर वो टेंड्रिल बना ले तो टेंड्रिल भी ब्रांच हो सकता है, ठीक है। तो ये जो टेंड्रिल बनाते हैं ये कैसा हो सक हो जाता है, ब्रांच भी हो सकता है। क्या समझा आपने कि ऑक्सिलरी बर्ड प्रेजेंट है और लीफ स्टेम टेंड्रिल में ऑक्सिलरी बर्ड मॉडिफाई हो जाती है और वो टेंड्रिल में कन्वर्ट हो जाती है, पर ऑक्सिलरी बर्ड से स्टेम, अ, ब्रांच भी बनती है। तो हो सकता है कि ऑक्सिलरी बर्ड जब मॉडिफाई हो सकता है कि ऑक्सिलरी बर्ड जब मॉडिफाई हो और शिट, हो सकता है कि ऑक्सिलरी बड जब मॉडिफाई हो और वो क्या बनाए, टेंड्रिल्स बनाए, तो वो टेंड्रिल ब्रांच्ड भी हो सकते हैं। समझ में आई बात? क्योंकि ऑक्सिलरी बड ब्रांच बनाती है तो जो टेंड्रिल बने वो ब्रांच्ड भी हो सकते हैं। डन, समझ गए आप लोग? इसका एग्जाम्पल, स्टेम टेंड्रिल का एग्जाम्पल मैंने आपको क्या बताया था, जितने भी कुकुरबिट्स होते हैं, ठीक है, जितने भी कुकुरबिटा फैमिली का, फैमिली के होते हैं, कद्दू, तोरई, घिया, लौकी, बिटर गार्ड, ठीक है, वाटरमेलन, ये सब इसी के फैमिली के हैं। अब यहाँ आ जाओ, यहाँ पर जो leaf है ना, यहाँ पर जो leaf है ना, leaf मॉडिफाई हो गई है टेंड्रिल में, ठीक है, यहाँ पर leaf मॉडिफाई हो गई है टेंड्रिल में, ठीक है, ये leaf मॉडिफाई हो गई है टेंड्रिल में बच्चों, समझ में आ गई बात। और ये जो टेंड्रिल होता है ये ब्रांच, क्योंकि leaf थोड़ी ब्रांच होती है, तो ये जो टेंड्रिल होगा, ये जो टेंड्रिल जो leaf मॉडिफाई होके बनाएगी वो हमेशा कैसा होता है, अनब्रांच्ड होता है। कैसा होता है? अनब्रांच्ड होता है। एग्जाम्पल बताएंगे, example is the pea, pea family या फिबेसी कहते हैं, पी वाली जो फैमिली है उसका ये एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल पी, ठीक है। अब समझो, टेंड्रिल चाहे ये टेंड्रिल हो चाहे ये टेंड्रिल हो, दोनों टेंड्रिल्स का काम क्या है? सपोर्ट। दोनों टेंड्रिल्स का काम क्या है? सपोर्ट। समझ में आई बात? तो इन दोनों टेंड्रिल्स का फंक्शन क्या है बच्चों? सेम है, चाहे leaf का स्टेम मॉडिफाइड वाला मॉडिफिकेशन वाला टेंड्रिल हो, चाहे leaf मॉडिफिकेशन वाला टेंड्रिल हो, इन दोनों का फंक्शन क्या है? सेम। दूसरे कलर से लिखती हूँ, इन दोनों का फंक्शन क्या है मेरे बच्चों? सेम है। पर अगर मैं ओरिजिन की बात करूं, एक is the modification of auxiliary bud and one is the modification of leaf, तो ओरिजिन क्या है? डिफरेंट। तो ओरिजिन क्या हो गया? डिफरेंट हो गया। और ऐसे को हम क्या कहते हैं? ऐसे को हम कहते हैं एनालॉगस ऑर्गन। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में, नीट में ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है। स्टार लगा दिया है मैंने, नीट भी लिख देती हूँ मैं यहाँ पे। क्या समझा आपने कि दोनों टेंड्रिल जो है इनका काम सपोर्ट है, पर एक टेंड्रिल किसका मॉडिफिकेशन है? ऑक्सिलरी बड का, तो दूसरा tendril modification of leaf, but दो both both of them are responsible for support. That is why they are analogous organ, because the origin is different and the function is same. Function same होता है पर development अलग तरीके से हो, तो this is called as analogous organ. Please take the screenshot of this. अब हम बात करते हैं थर्ड मॉडिफिकेशन की बच्चों, जो कि है स्पाइन। ठीक है, I hope कि यही पढ़ाया मैंने आपको, है ना, थॉर्न तो नहीं लिख दिया, थोड़ा सुधारना पड़ेगा उसको। हाँ, leaf स्पाइन। चलो, तो we have done with the leaf storage वाला पार्ट, leaf tendril वाला पार्ट। नाउ अब हम बात करेंगे कि leaf कभी-कभी मॉडिफाई हो जाती हैं leaf स्पाइन में। चलो, यहाँ पर भी मुझे आपको एक कहानी सुनानी है, आ जाइए, देखिए क्या बोल रही हूँ मैं, बस थोड़ा सा और बचा है, बस खत्म होने वाला है। leaf स्पाइन क्या होता है, ध्यान से देखें।
देखो जो आ, अब यहाँ पर भी मैं दो चीजें बनाऊंगी, है ना। जो एलोवेरा होता है, जो एलोवेरा जो आप देख रहे हो ना, ये स्टेम होता है। जो एलोवेरा आपको दिखाई देता है ना, ओके, इसमें एडवेंटिशियस रूट होती हैं, ओके, एलोवेरा, ठीक है, बड़ा ही वो है, अच्छा प्लांट है, स्किन को ग्लो करवाता है। इसमें ये जो आपको स्पाइंस दिखते हैं ना, these are modified leaf, ठीक है, ये जो स्पाइन आपको दिखाई दे रहे हैं, these are modified leaf, modified leaf. तो मैडम फोटोसिंथेसिस कौन करेगा, इनके पिताजी हैं? मैडम बताइए जरा। ये जो स्टेम है ना, स्टेम, अब ये स्टेम का भी मॉडिफिकेशन हो, हो सकता है, क्योंकि स्टेम तो फोटोसिंथेसिस करता नहीं है, पर यहाँ पर स्टेम फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करने लगेगा। तो ये भी क्या फंक्शन हुआ ना, मॉडिफिकेशन हुआ। स्टेम तो फोटोसिंथेसिस करता नहीं है, पर ये तो कर रहा है, तो ये स्टेम का भी मॉडिफिकेशन हुआ और leaf का भी, leaf modified into the spines. ऐसा ही एक एग्जाम्पल हम लोग कैक्टस में भी पढ़ते हैं, ठीक है। सो ये कैक्टस हो गया। कैक्टस में भी होता क्या है बच्चों, ध्यान से देखना कि कैक्टस में भी छोटे-छोटे हमको कांटे दिखते हैं। ये जो कांटे होते हैं ये भी क्या है, एडवेंटिशियस रूट होती है। कैक्टस भी is the example of, cactus भी is the example of what, modified leaf का, ठीक है। और ये एग्जाम्पल मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम का भी एग्जाम्पल है, modification of leaf, क्योंकि स्टेम तो फोटोसिंथेसिस करता नहीं, पर इनका स्टेम, इन दोनों का स्टेम मॉडिफिकेशन करता है। अच्छा, अब आपको यहाँ पर एक और चीज समझाती हूँ, ठीक है, क्या है वो ध्यान से देखेंगे सब लोग, आइए मेरे साथ। ये स्टेम बनाया मैंने, ठीक है, ये leaf बनाई मैंने, ठीक है। कभी-कभी यहाँ पर पाए जाने वाली ऑक्सिलरी बड मॉडिफाइड हो जाती है इनटू the तीखे स्पाइंस, थॉर्न्स, ठीक है, थॉर्न्स, ठीक, कभी-कभी ये थॉर्न्स में मॉडिफाई हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑक्सिलरी बड, बड मॉडिफाइड, ठीक है, एक्सिलरी बड मॉडिफाइड, अरे ऑक्सिलरी क्यों लिख मैं इसको, ऑक्सिलरी तो आप समझ लेना ना, एक्सिलरी बड है ये, एक्सिलरी बड आप समझना है, मैं एक्सिलरी बोल रही हूँ, modify bud modified into thorns, किस में मॉडिफाई हो गई, थॉर्न्स में मॉडिफाइड हो गई। अब समझो, अब यहां पर आपको फिर से एक कहानी समझनी है। थॉर्न्स एंड स्पाइन ये कैसे स्ट्रक्चर है भैया, ये भी एनालॉगस है, क्योंकि थॉर्न्स एंड स्पाइन दोनों का काम क्या होता है? प्रोटेक्शन देना, ठीक है। तो ये एनालॉगस है, पर डेवलपमेंट तो दूसरे तरीके से हुआ है, तो एनालॉगस ऑर्गन है। कैसे ऑर्गन है बच्चों? ये एनालॉगस ऑर्गन है। इतनी बात क्लियर हो गई आपको। सो, अब हम कहानी क्या पढ़ रहे हैं, आगे बढ़े बढ़े हम लोग, चलिए आ जाइए देखते हैं क्या है ना बच्चों। तो आपने क्या सीखा कि जो leaf के स्पाइंस हैं, it is the modification of leaf, जबकि जो थॉर्न्स होते हैं it is the modification of axillary bud, ठीक है। मैं ऑक्सिलरी बर्ड बोल रही हूँ तो भी आपको मतलब एक्सिलरी समझना, ऑक्सिलरी ऑक्सिलरी बोलती रहती हूँ पर वो है एक्सिलरी, ठीक है। तो thorns are the modification of axillary bud and the spines are modification of the leaves, but they both function same, protection का ही फंक्शन करते हैं। तो ये एनालॉगस ऑर्गन है कि डेवलपमेंट अलग तरीके से पर फंक्शन सेम है। पर अगर आपसे पूछा जाए, पर अगर आपसे पूछा जाए कि leaf के थॉर्न्स और leaf के टेंड्रिल क्या है, तो, अ, leaf के स्पाइंस और leaf के टेंड्रिल क्या है, तो ये होमोलॉगस ऑर्गन है, क्योंकि ये जो है दोनों का ओरिजिन सेम है पर फंक्शन डिफरेंट है। Leaf का जो, अ, क्या नाम से वो है, अ, क्या कहते हैं, leaf मॉडिफिकेशन अगर स्पाइन में हो जाए तो प्रोटेक्शन का काम करती है, leaf मॉडिफाई हो जाए टेंड्रिल में तो सपोर्ट का काम करती है। तो फंक्शन डिफरेंट है, डिफरेंट है पर ओरिजिन तो सेम है, दोनों डेवलप हुए हैं किससे, modification of leaf से ही, ठीक है। एक और मॉडिफिकेशन है पेटियोल का मॉडिफिकेशन। कभी-कभी ऐसा होता है कि पेटियोल जो होता है वो, petiole is a part of leaf. What is a petiole? Petiole क्या होता है ये आपको मैंने भी पढ़ाया कि यहाँ पर जो leaf जिस चीज से जुड़े रहता है this is called as petiole. तो पेट कभी-कभी petiole get modified to do the photosynthesis, तो कभी-कभी पेटियोल मॉडिफाई होकर फोटोसिंथेसिस करने लगता है, ठीक है। नाउ मैं लास्ट आपको बता रही हूँ फाइलोड। फाइलोड ये भी मैंने आपको पढ़ा दिया था, यही होता है फाइलोड। जब फाइलोड मतलब मॉडिफिकेशन ऑफ पेटियोल, जब leaf आर स्मॉल, जब leaf बहुत छोटी हो जाए, यहाँ पर होता क्या, ये मैं आपको पहले भी पढ़ा चुकी हूँ बच्चों, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे नहीं बताया अभी तक। सो, कभी-कभी ऐसा होता है कि जो पेटियोल है वो बहुत ज़्यादा मॉडिफाई हो जाकर स्टोर हो जाता है और leaf इसकी बहुत छोटी हो जाती है। So this is the petiole जो कि बहुत मोटा हो चुका है and this is the leaf जो कि बहुत ज़्यादा छोटी हो चुकी है, और पेटियोल जो है वो फोटोसिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल है and this is called as phyllode. ये मैं आपको पहले ही पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। सो यहाँ पर leaf स्मॉल हो जाती है, शॉर्ट लिव्ड हो जाती है, petiole modified to form a large green color leaf like structure perform the photosynthesis, they are known as phyllode. Australian acacia is the example, ठीक है। ओके, नाउ अब मैं आपको बेहतरीन चीज बताने वाली हूँ which is the हाँ, किलर मॉडिफिकेशन, ठीक है। आइए किलर मॉडिफिकेशन के बारे में पढ़ते हैं हम लोग। This is the last modification बच्चों, है ना, फिर उसके बाद ये leaf खत्म हो जाएगा। किलर मॉडिफिकेशन क्या होता है, देखो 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 ध्यान से देखो।
कभी-कभी सॉइल में ऐसा होता है कि यहाँ पर मान लो एक प्लांट लगा हुआ है, ठीक है, अब इस प्लांट को सॉइल में नाइट्रोजन नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, तो क्या करो भैया, तो कुछ मत करो, तुम किसी का गला दबा दो। जैसे कि दीपक भैया हैं अपने, आज वो लेके आए पराठा सब्जी। अब दो कहानी है, या तो मैं दीपक भैया का गला दबा दूं और उनसे वो रोटी सब्जी जो खाना लाए छीन लूं। अब मुझे समझ में आया कि दीपक भैया जो है वो बहुत सारे लोगों के बीच में बैठे हुए हैं, उन सब के पास टिफिन नहीं है पर दीपक भैया के पास है, तो मैं क्या करूं, वो रस्सी फेंकूं, उनके गले में डालूं और उनको खींच लूं और उनसे छीन लूं उनका, ठीक है, जो भी वो खाना पीना लाए। इनके साथ भी ऐसा ही होता है, इनकी मिट्टी में नाइट्रोजन नहीं है बच्चों, तो ये क्या करें, फिर ये दूसरों को खा लें। तो इनके पास जो इनकी जो leaf होती है ना वो मॉडिफाई हो जाती है, इनकी जो leaf होती है वो मॉडिफाई हो जाती है ऐसे घड़े लाइक स्ट्रक्चर में, ठीक है, घड़े लाइक स्ट्रक्चर में, जिसे आप कहते हैं पिचर। पिचर का मतलब ही होता है ना पिचर, घड़ा टाइप का। leaf मॉडिफाई हो गई पिचर में, और इनके पास एक ढक्कन होता है, ठीक है, क्या होता है, ढक्कन होता है, और इसके अंदर ये नेक्टर भरे रहते हैं, ठीक है, एकदम स्टिकी से सब्सटेंस भरे रहते हैं, ठीक है, यहाँ पर स्टिकी सब्सटेंस। अब क्या होता है, एक मासूम सा बेचारा सा बच्चे सा एक इंसेक्ट उड़ता हुआ आया, हा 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 मैं पूरा खा लूंगा, आ रहा हूं मैं। यहाँ से एक इंसेक्ट, इंसेक्ट आया, पता नहीं कुछ भी बन गया, पर यहाँ से एक इंसेक्ट उड़ता हुआ आया, ठीक है, ये घुस गया, नेक्टर चूसने लगा। इतने में क्या किए भैया जी, ये ढक्कन बंद हो गया, ये ढक्कन बंद हो गया। अब ये क्या करेंगे, ये बहुत सारे एंजाइम्स निकालते हैं, हाइड्रोलिटिक एंजाइम, और ये इसे बिल्कुल डाइजेस्ट करके एब्जॉर्ब कर लेंगे इसका नाइट्रोजन। डन। इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल पिचर प्लांट, इसी को हम नेपेंथिस भी कहते हैं, ठीक है। इसका प्लांट, इसका एक और एग्जाम्पल है Venus fly trap, Venus fly trap. इसका मैंने ना आपको एक वो भी लगा के दिखाया है इमेज, देखिए ये है वीनस फ्लाई ट्रैप, ऐसे ऐसे खुलते हैं। तो क्या करते हैं एकदम, ये क्या करेंगे, ये leaf का मॉडिफिकेशन है, तो क्या होता है कि ये भी अपने ऐसे नेक्टर वेक्टर चिपचिपा सा पदार्थ निकालते हैं, तो इंसेक्ट देख के बहुत अट्रैक्ट हो जाते हैं, हाय हाय आज तो मैं पूरा खा लूंगा इसको, और जैसे आता है घप से कंघी जैसा ऐसा बंद हो जाता है। Done. So I think we are done with the modification. Leaf में जो है इसको आप कहते हैं किलर मॉडिफिकेशन, ठीक है, मॉडिफाइड इनटू द पिचर, कभी कभी ट्रैप में मॉडिफाई हो जाते हैं। Plant obtain the nutrition by the digesting insect trap in the pitcher. तो ये क्या करते हैं कि पिचर जो होता है उसको खा जाते हैं और उसके बाद मतलब भर लिया अंदर, बंद हो गए, और फिर उसको डाइजेस्ट किया, उससे नाइट्रोजन निकाला और उसे ले लिया। Venus fly trap and pitcher plant, ठीक है। So I think we have done with the modification of leaf बच्चों, and we are done with the leaf, ठीक है। मैं एनसीईआरटी नहीं पढ़ा रही हूँ अभी, क्योंकि एनसीईआरटी के हालांकि आपको ज़रूरत है नहीं, और पर बहुत सारे बच्चों का ये था कि हमको एनसीईआरटी बूटी अलग से पढ़ाई है, तो मैं एनसीईआरटी आपको अलग से पढ़ाऊंगी। सो आज हमने पढ़ा morphology of leaf, ठीक है। मैं पूरा समअप कर रही हूँ लेक्चर कि आज हमने पढ़ा क्या, ठीक है, जिसमें हमने पढ़ा कि leaf कैसी दिखती है, ठीक है। फिर हमने पढ़ा कि leaf के कौन-कौन से पार्ट होते हैं, तो मैंने आपको बताया leaf बेस, पेटियोल और लेमिना। leaf बेस वो हिस्सा होता है जहां से वो स्टेम से जुड़ी रहती है, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने आपको कभी-कभी leaf बेस मोटा हो जाता है, जैसे मोटा होकर क्या बना लेता है वो, कभी-कभी शीथ बना लेता है, कभी-कभी पल-, पल्विनस बना लेता है, ठीक है। ये मैंने आपको पढ़ाया। उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया पेटियोल। जो leaf बेस से जो डंडा निकलता है, जो leaf के लेमिना से अटैच होता है, इज कॉल्ड एज पेटियोल। कभी-कभी पेटियोल का भी मॉडिफिकेशन होता है और वो फोटोसिंथेसिस करने लगता है। अ, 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 इसका अकेशिया एक एग्जाम्पल है। Lamina, the main part of the leaf is called as lamina. इसे leaf ब्लेड भी कहते हैं, जो कि जिसके अंदर बहुत सारे वेन्स पाए जाते हैं जो कि जाइलम फ्लोएम के बने होते हैं और ये ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड और वाटर करते हैं। वेन से याद आया कि हमें दो प्रकार की वेन पड़ी थी, जिसमें रेटिकुलेट वेनेशन और पैरेलल वेनेशन पढ़ाया था। रेटिकुलेट जो है वो कहानी मैंने क्या बताया, जिसकी जड़ मजबूत हो, पुरानी बहू, पुरानी कौन होती है, जिस जो मजबूत हो, डाइकॉट प्लांट। डाइकॉट का एग्जाम्पल है रेटिकुलेट, नई बहू का एग्जाम्पल है मोनोकॉट पैरेलल वेनेशन का, ठीक है। ये पढ़ाया मैंने आपको। उसके बाद मैंने टाइप ऑफ leaf बताई, जिसमें मैंने आपको बताया सिंपल leaf, ठीक है, और कंपाउंड leaf. कंपाउंड leaf में मैंने आपको एग्जाम्पल बताया पिन्नेट और पामिटेट। पिन्नेट में मैंने आपको यूनिपिन्नेट, बाईपिन्नेट, ट्राईपिन्नेट, ठीक है, और डी कंपाउंड के बारे में बताया। यूनिपिन्नेट का एग्जाम्पल में मैंने आपको बताया टैमरिंड और नीम, ठीक है। बाईपिन्नेट में मैंने आपको बताया माइमोसा पुडिका और ट्राईपिन्नेट में मैंने आपको बताया मॉर्गिना, ठीक है, ओके, मोरिंगा सॉरी, और डी कंपाउंड में कैरेट, ठीक है। पामेटली कंपाउंड में सिल्क कॉटन का एग्जाम्पल बताया। हो जरूरी नहीं है कि हमेशा पामेटली कंपाउंड में पांच लीफलेट निकले, हो सकता है दो और एक भी निकल सकते हैं, ओके। नाउ उसके बाद मैंने फैलोटेक्सी बताई, जिसमें मैंने अल्टरनेट, रोल्ड और ऑपोजिट का एग्जाम्पल बताया। अल्टरनेट का मैंने आपको बताया चाइना रोज, सनफ्लावर और मस्टर्ड, ठीक है। ऑपोजिट का मैंने आपको बताया कैलोट्रोपिस और गुआवा, और रोल्ड का मैंने आपको एग्जाम्पल बताया क्या, आ, आ, अरे यार भूल गई मैं, देखा एल्स्टोनिया, ठीक है। उसके बाद मॉडिफिकेशन मैंने आपको बताया कि leaf जो है वो कभी-कभी स्पाइन बना लेती है, example is aloe vera and cactus. Leaf कभी-कभी टेंड्रिल बना लेती है, जैसे कि पी प्लांट, ठीक है, पी एंड स्वीट पोटैटो, ठीक है, sweet pea, pea and sweet peas, leaf spine aloe cactus, storage में अनियन गार्लिक, और फाइलोड मैंने बताया petiole, example is acacia. Acacia वो है दैट कत्था वत्था का plant, acacia catechu is the botanical name of कत्था, ठीक है। उसके बाद इंसेक्टिवोरस में मैंने आपको बताया वीनस फ्लाई ट्रैप और पिचर प्लांट। सो बच्चों, we have done with phyllotaxy, we have done with the structure, we have done with the venation, we have done with the type of leaf and we have done with the modification of leaf. I hope कि जो कहानी मैंने आज आपको समझाई वो अच्छे से रट गई होगी, ठीक है। अगर कुछ ना समझ में आए please let me know, I will help you out. So see you in the next lecture. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much, bye bye.